आवाज आ रही है क्या आप लोगों तक?
जी sir, good morning sir.
Good morning, good morning. चलो तो आज स्टार्ट करेंगे हम लोग Plant Propagation, है ना, इसके बेसिक चीजें और इसके बाद क्या-क्या चीजें इस किस किस प्लांट में एक एक जो होती है प्रैक्टिसेस, है ना। तो इसमें जब बात करेंगे तो दो चीजें को कॉमन ध्यान रखना है ना, कि बहुत वो क्या होता है मिस्टेक करते हैं बच्चे कि क्या होता है प्रैक्टिसेस और कमर्शियल दोनों में अंतर होता है। देखो जैसे हम रोज की बात करते हैं ना, कटिंग हम लोग जनरली कटिंग लेते हैं, कटिंग को क्या करते हैं लगा देते हैं कहीं पे, तो वो आ भी जाता है, नो डाउट आप जनरली यूज किए होंगे, लेकिन उसका कमर्शियल क्या है टी बडिंग, है ना। तो ये दोनों चीजें क्या है, आपको कटिंग में रोज भी मिलेगा, टी बडिंग में मिल जाएगा, लेकिन दोनों में अंतर क्या है कि जो कल्चरल प्रैक्टिस होती है, मतलब कल्चरल सॉरी प्रैक्टिसेस है ना, कि इसमें भी ये प्रैक्टिस कर सकते हैं, कटिंग लगा सकते हैं, ग्राफ्टिंग कर सकते हैं, टी बडिंग भी कर सकते हैं, लेकिन जब इन सब में इवालुएट, इवालुएशन होता है बाय साइंटिफिक मेथड या जो भी कास्ट एस्टिमेट निकाल के, तो एक मेथड निकलता है कमर्शियल मेथड, है ना, कि वो हमें क्या, अ, कम लागत में हमारा, अ, प्रोपोगेशन के लिए मटेरियल तैयार हो। तो ये दोनों चीजें ध्यान रखना थोड़ा, है ना। बाकी मैंने इसके बाद में पूरे लिस्ट आउट कर दिए कमर्शियल कौन सा है। प्रैक्टिस की हर में बात होगी तो प्रैक्टिस में आपको दिखेगा कि रोज कटिंग में भी हो रहा है, तो ऐसा मत समझना कि कमर्शियल कटिंग ही है, है ना, वो प्रैक्टिस है। तो जनरली प्रोपोगेशन में सारे मेथड आएंगे, उसमें बहुत से मेथड में प्रैक्टिसेस होगी, लेकिन कौन कमर्शियल किसके लिए है वो एक लिस्ट आउट है। क्रॉप आएगी तो क्रॉप के टाइम में भी बात करेंगे किस एरिया में कैसा होता है, ये एक बताने का जनरल वे है ना। और Plant Propagation की जो थ्योरी पोर्शन जो बात करेंगे, बेनिफिट है ना, डिसएडवांटेज, जो सारी चीजें, उनसे एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो ये थ्योरी थोड़ा सा समझना क्या होता है, उसके बाद सिर्फ एग्जाम्पल बस हमें याद रखना है। तो ये अगर हम यहाँ से फिर याद करते हैं, सपोज कल प्लांटिंग सिस्टम याद किए तो कल्टीवेशन का एक दो, अ, यूनिट खत्म हुआ है ना, कि प्लांटिंग सिस्टम याद करने की जरूरत नहीं। सेम प्रोपोगेशन बात करेंगे तो प्रोपोगेशन की बात करने की, अ, क्रॉप में जाके प्रोपोगेशन को याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ से हो जाएगी, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम लोग, अ, Plant Propagation, है ना। Plant Propagation की बात करेंगे, सिंपल है कि मल्टीप्लिकेशन प्लांट आइदर सीड और, अ, एनी पार्ट ऑफ प्लांट। अब ये फर्दर दो भाग में बटता है ना, एक तो सेक्सुअल प्रोपोगेशन, एक असेक्सुअल, एक और होता है जो स्पेशल पार्ट होते हैं ना, वो उसकी भी बातें होगी स्पेशल। उसके बाद और एक प्रोपोगेशन में अच्छी चीज वो होती है कि हमारा अभी एपोमिक्सिस आएगा, आपका पार्थेनोजेनेसिस आएगा, पार्थेनोकार्पी आएगा, है ना, तो वो आगे सबका धीरे धीरे है, एक साथ करने से कॉम्प्लिकेट हो जाती है चीजें, ठीक है। तो लाइन से सारी चीजें आएगी। आज की क्लास में रहने वाला है इसका इंपॉर्टेंट, क्यों ये जरूरी है, क्या चीजें है, और इसको समझना जरूरी है क्योंकि थ्योरी बेसिस पे एक क्वेश्चन आता है इसका, ठीक। उसके बाद, अ, दो टाइप्स आएंगे, उसको पढ़ना है कि, अ, उस टाइप में क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या हमारे कमर्शियल यूज हो रहे हैं, ठीक है। तो जनरली आप लोग इसको जानते हो Plant Propagation, ठीक है। सिंपल सी बात है कि मल्टीप्लिकेशन ऑफ, अ, प्लांट, ठीक है, इधर हम, अ, सीड से करें और, अ, एनी पार्ट से करें तो फिर वो दो भाग में बढ़ जाता है, सीड अलग हो जाता है और एनी प्लांट पार्ट हो जाता है वो वेजिटेटिव हो जाता है। अब क्या हो रही है कि हमारी जो प्रोपोगेशन के तरीके हैं वो अब शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा है in vitro, shifted from field in in vitro. In vivo और इन विट्रो में कोई अंतर बताएगा क्या होता है इन विवो और इन विट्रो? ये, अ, बायोटेक्नोलॉजी का, अ, वो है इन विवो, हाँ वीवो सॉरी, इन विवो और इन विट्रो में अंतर कोई किसी को पता है basic?
Sir, in vitro means lab condition.
हाँ वेरी गुड, है ना। इन विट्रो ये बायोटेक्नोलॉजी की बेसिक, अ, मतलब टर्म है जहाँ पे यूज होता है। तो ये क्या है, इन विट्रो मतलब लैब कंडीशन, हम कोई कंट्रोल कंडीशन में, लेकिन इन विवो मतलब फील्ड कंडीशन। तो हमारा क्या हो रहा है आजकल, हम कम जगह में कोशिश कर रहे हैं कि मल्टीप्लाई होते, होते जाए, तो हम कहाँ जा रहे हैं, अ, इन विट्रो की ओर शिफ्ट होते जा रहे हैं ना, be shifted from field into in vitro. तो इन विट्रो में क्या हो रहा है आजकल, टिश्यू कल्चर बहुत सी एडवांस चीजें, चीजें आ गई है ना। और हम जब इन विट्रो में जाते हैं बायोटेक्नोलॉजी, तो बायोटेक्नोलॉजी कोई वो, अ, बड़ी चीज नहीं है ना, वो है एक टेक्नोलॉजी, यूज ऑफ, अ, टेक्नोलॉजी है ना, टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं उसमें बहुत सारे टूल्स का यूज बोल सकते हैं कि, अ, use of tools for, uh, many purpose है ना। क्या चीजें हमें चाहिए, तो हमारा अभी प्रोपोगेशन किसकी ओर शिफ्ट हो रहा है, हमारा इन विट्रो की शिफ्ट हो रहा है। इन विट्रो में क्यों हो रहा है कि इसके, अ, फायदे क्या है कि हमें क्या है, कम जगह में बहुत सारी चीजें हमारा क्या हो जाएगा, प्रोडक्शन हो जाएगा। आजकल देखो टिश्यू कल्चर शुगर के तो शिफ्ट ही हो गए लगभग लगभग है ना, कटिंग में कितने, अ, सारे लगते थे तो वो कहाँ चला गया है आपका, अ, टिश्यू कल्चर बहुत ज्यादा शुगर के ना, इंदिरा गांधी में देखोगे तो उसी का बहुत ज्यादा चल रहा है ना, बनाना भी आजकल वही हो गया है। तो आजकल धीरे धीरे क्या हो रही है, ये चीजें शिफ्ट हो रही है, ठीक, ये वही चीजें हैं। अब देखो बेसिक जो हम बात कर रहे थे दो, अ, अ, अच्छा पहले ऑब्जेक्टिव की बात कर लेते हैं ना। ऑब्जेक्टिव क्या रहेगी इनकी, यूनिफॉर्मिटी क्रॉप, ठीक, नो डाउट यूनिफॉर्मिटी रहेगी। आ-, आज के क्रॉप में क्या है, अगर हम मान के चलो, अ, क्रॉप्स लेते हैं कोई भी चीज का, अ, पोटैटो का ले, अ, टोमेटो का ले लिए, या फिर हम कोई भी पपाया का ले लिए, मैंगो का ले लिए, तो इनमें जब तक यूनिफॉर्म एक ही हम आम्रपाली तोड़ने गए उनमें भी कोई छोटा हो गया, कोई सु-, सिकुड़ा हो गया, तो वो चीजें क्या होती है, दिक्कतें करती है हमारे मार्केट वैल्यू को, क्योंकि हमारा टारगेट क्या है, मार्केटिंग। तो क्या होता है कि वो चीजें हमें इसका फर्स्ट ऑब्जेक्टिव की यूनिफॉर्मिटी दिखनी चाहिए क्रॉप में, ठीक। लेकिन इसका एक ड्रॉबैक अगर जाएँगे तो ये सेक्सुअल प्रोपोगेशन में ये दिक्कत होती है ना, क्योंकि उसमें दो गैमेट फ्यूज होके आते हैं ना, तो पेरेंट्स के ज-, म-, मदर के जैसा होता है ना फादर के जैसा, एक नया आता है ना, तो ये वहाँ पे एक ड्रॉबैक आती है, ठीक है। ड्रॉबैक को पढ़ेंगे तो वो कवर होगा, ठीक। अर्ली बियरिंग, ठीक है, नो डाउट हम वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करते हैं तो हम जान के करते हैं कि हमारा प्लांट मटेरियल कैसा है, तभी तो हम उसको लेते हैं कि हाँ ये अर्ली बियरिंग है कि या ये कुछ, अ, इनकी फ्लावरिंग हैबिट इस नेचर के हिसाब से जल्दी आती है, तो उस हिसाब से अर्ली बियरिंग भी हमारे लिए ऑब्जेक्टिव है। इंक्रीज प्रोडक्शन, नो डाउट हम लोग, अ, वेजिटेटिव प्रोडक्शन से देखे हैं कि कम टाइम में प्रोडक्शन अच्छा आता है, मामला ये होता है इनका, क्यों? क्योंकि हम रूट स्टॉक सायन यूज करते हैं, इधर से रूट स्टॉक भी अच्छा ले लेते हैं, सायन भी ले लेते हैं, तो नो डाउट कि इधर साइटोप्लाज्म से फ्लो हो रहा है, फ्लो होके हमारा प्रोडक्शन इंक्रीज होगा, ठीक है। Resistance against pest and disease, ठीक है, ये पॉइंट समझो। इसमें क्या होता है, सपोज कोई एक पेड़ है हमारे पास, मान चलो, ऐसे तो अभी एग्जांपल नहीं है, सिंपल मान के चलने वाली बात, दशहरी है ना, ठीक, कुछ किसी भी पेस्ट को ले लो, चलो आ, ले लेते हैं अपन कोई बोरर के लिए, तो दशहरी बोरर के लिए क्या है अपना रेजिस्टेंस शो कर रहा है, ऐसा है नहीं, एग्जाम्पल के लिए बात कर रहे हैं ना, शो कर रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे दशहरी लगा दिए, ये हमारा दशहरी है, और ये हमारा समझो कि चौसा है, है ना, स्वीटेस्ट वैरायटी चौसा है, ठीक है। तो ये अब दशहरी में सपोज कि हमारा क्या आ रहा था यहाँ पे, सॉइल बोर्न कोई डिसीज आ रहा था, सॉइल बोर्न डिसीज आ रहा था, तो क्या हुआ, हम इसमें लगा दिए इसको, ठीक है, ये इसमें लगा दिए, तो इसको वो सॉइल बोर्न डिसीज क्या कर रही है, इफेक्ट नहीं कर रहा है, तो हम रूट स्टॉक इसमें लगाएंगे, सायन लेके आएंगे, इसका लगाएंगे, तो ये यहाँ से तो इसका क्या कर रहा है, उसके अगेंस्ट काम कर रहा है, इसमें नहीं जाएगा, इसका सिर्फ साइटोप्लाज्म जाता है। लेकिन अगर हम बात करें रेजिस्टेंस अगेंस्ट पेस्ट और डिसीज की बात करेंगे, तो ये हमें किससे मिलता है, सेक्सुअल प्रोपोगेशन से, है ना। सेक्सुअल प्रोपोगेशन से गैमेट फ्यूज होता है, कोई किसी चीज के रेजिस्टेंस होता है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो याद रखना, हम लोग कोई भी वैरायटी डेवलप या रेजिस्टेंस शो करना है तो हमारे लिए क्या वो होता है, हमारे लिए सेक्सुअल प्रोपोगेशन होता है ना। ये चीजें आगे आएगी तो इसको और अच्छे से बताऊंगा कि कैसे आगे फ्लो होता है इनकी रूट स्टॉक और सायन, ठीक है। मेंटेन द प्लांट स्टॉक, ठीक है। कई चीजें क्या होती है कि अब एक प्लांट है हमारे पास, आ, अभी आ, क्या एक आम की वैरायटी है ना, बहुत महंगी, आ, आ, याद नहीं आ रहा, आम के उत्सव में लगा था, अभी फिर आने वाला है, तो वो बहुत महंगी है, अब उसको मेंटेन, हाँ क्या बोले,
मियाजाकी। मियाजाकी।
हाँ मियाजाकी है ना। अब वो कितना महंगा जाता है ना, उसका एक फ्रूट जाता है एक लाख दो लाख जो भी है। अब उसका एक ही प्लांट है तो उसको कैसे मेंटेन करेंगे। अब कहीं से एडवर्स क्लाइमेट आ गया या कुछ भी हो गया तो खराब हो जाएगा, नो डाउट उसको कटिंग करेंगे या जो भी उसका कमर्शियल मेथड मैंगो का विनियर ग्राफ्टिंग या एपिकोटाइल जो भी रीजन का होगा कर लिए, तो उसका क्या हो जाएगा, मल्टीप्लीकेशन या उस स्टॉक को हम फिर मेंटेन कर सकते हैं, ठीक। प्रिजर्विंग इन डेंजरस स्पीसीज, यही बातें हैं कि कोई चीजें अगर विलुप्त होने की कगार में है तो हम उसे या तो इन विट्रो कंडीशन में ले जाकर उनको प्रिजर्व करके उनका मल्टीप्लीकेशन करें कम मात्रा में, या उसके रूट स्टॉक कटिंग से लग रहा है, बर्निंग से लग रहा है, जिससे भी लग रहा है, तो उसको हम मल्टीप्लाई करके उनको हम क्या कर सकते हैं, इन डेंजरस जोन से उनको रिमूव कर सकते हैं ना। तो अब ये उनकी जनरल ऑब्जेक्टिव है। अब बात करते हैं सेक्सुअल प्रोपोगेशन और असेक्सुअल। इसमें सिंपल सी बात है, सीड के थ्रू होगा, ठीक, उसमें होगा कोई सा भी पार्ट। अब ये बताओ कि इसमें सारे अंतर जानते हो, ये अच्छा होता है, ये बुरा होता है, ये खराब होता है, ये होता है। एक बेसिक अंतर होता है ये दोनों में, जिनकी वजह से अगर हम बात करें सेक्सुअल प्रोपोगेशन की, तो जब इसमें बहुत सारे डिसएडवांटेज पड़ते हैं कि यार इसका जुवेनाइल फेज बहुत होता है, लेट बियरिंग होता है, हालांकि ये वगैरह होता है, लेकिन अब इसकी फ्रूट क्वालिटी भी सही नहीं आती है, कभी-कभी खराब आती है और लेट आती है, तो इसके कंपेयर में बहुत पीछे है। लेकिन क्या रीजन है कि अभी भी इस मेथड है हमारे पास, इसको हम हटा नहीं सकते और कभी भी हटाया नहीं जाएगा इस मेथड को। एज कंपेयर किया सेक्सुअल अच्छा है, लेकिन कोई एक रीजन है जिनकी वजह से सेक्सुअल प्रोपोगेशन अभी भी अपनी जगह पे एक वैल्यू लेके बनी हुई है। तो वो कोई एक बेसिक डिफरेंट बताओगे दोनों में, एक एक टर्म में वो डिवाइड हो जाएगी वो अंतर। बाकी हाई यील्ड लो यील्ड ये सब चीजें आप लोग को पता है, ठीक है। कोई, अ, किसी को दिमाग में आ रहा है क्यों है सेक्सुअल, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अ, प्रोपोगेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट, एक ही टर्म है उसका, किसी को कोई आइडिया?
सर सेक्सुअल प्रोपोगेशन में जेनेटिक डाइवर्सिटी होती है।
हाँ क्या चीज, क्या बोले?
जेनेटिक डाइवर्सिटी आती है।
हाँ वेरी गुड, है ना, जेनेटिक डाइवर्सिटी यही है, इसी की वजह से ये अभी तक बचा हुआ है, बचा हुआ इन द सेंस कि इन, इनसे कभी भी जेनेटिक डाइवर्सिटी नहीं देखने को मिलेगी। मैं इसको अभी बताता हूँ कैसे इसमें देखने को मिलती है। नो डाउट दो गैमेट फ्यूज हो रहे हैं, है ना, हम हमें ही ले सकते हैं अपने आप को, अगर एग्जांपल लोगे मम्मी का कैरेक्टर आता है, पापा का आता है, कभी कभी पेरेंटल है ना, हमारे प्रोजनी का भी कैरेक्टर आता है, तो क्या होता है हमें वेरिएशन देखने को मिलता है। लेकिन अगर हम मेरे हाथ से क्लोन बनाओ, सपोज मैं कि कुछ, अ, जैसे मूवी देखे होंगे ना, क्लोन बनाते सेम का सेम क्लोन बनता है, तो उसमें कोई डाइवर्सिफिकेशन नहीं होता, कोई उसमें, अ, अलग कैरेक्टर नहीं होते, वेरिएशन। तो सीधा याद रखना इसका टर्म वेरिएशन के लिए अभी तक ये बच चुका है। वैरायटी डेवलपमेंट इसके थ्रू होता है, इसमें वैरायटी डेवलप नहीं हुआ, जब तक दो गैमेट फ्यूज नहीं होंगे वैरायटी नहीं होंगे। वो अलग बात है कि हम एक नाम दे देते हैं ना, लेकिन दो गैमेट की फ्यूजन से ही हमें डाइवर्सिटी मिलेगी, अ, उनमें वेरिएशन आएगा। तो इसका एक क्लासिक वही है कि, अ, जेनेटिक डाइवर्सिटी इसमें देखने को मिलती है, वही इस, इसका क्या हो जाएगा डिसएडवांटेज, ठीक है। अब इसका मैं पूछूं कि इसके कंपेयर में इसमें एक ऐसा चीज है जो बहुत ज्यादा यूजफुल है, जो अभी मैंने चर्चा की है उस टर्म को, तो इस असेक्सुअल रिप्रोडक्ट प्रोपोगेशन में क्या ऐसा टर्म है जो उससे हटके बनाता है, इसको बहुत इंपॉर्टेंट बना देता है, कोई आइडिया? अभी बात किया क्लोन आएगा, क्लोन आया सेम आया, तो मतलब क्या आ रहा है यूनिफॉर्मिटी। आजकल के हमारे में क्या है, देखो एक ब्रीडर का ऑब्जेक्ट क्या है, जेनेटिक डाइवर्सिटी लाना ताकि वैरायटी डेवलप हो, दूसरा यूनिफॉर्मिटी लाना, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। तो यूनिफॉर्मिटी हमारा अब इससे तो आने को रहा, यूनिफॉर्मिटी दो गैमेट फ्यूज हो रहे हैं कहाँ से आएंगे, तो इससे आता है वो, तो इसीलिए इन दोनों में एक अभी भी एक बीच में रेखा बनी हुई है, इन्हीं वजह से ये अपने आप में यूनिफॉर्मिटी में महारत हासिल है, ये यूनिफॉर्मिटी कभी भी नहीं दे पाएगा, ठीक है, आ गया फिर भी इतना श्योर नहीं है कि इसके जितना वो यूनिफॉर्मिटी दे पाए। सेक्सुअल प्रोपोगेशन में क्या होगी, यूनि, अ, क्या, हाँ इसमें नहीं होगा, असेक्सुअल में यूनिफॉर्मिटी होती है, आपने देखा है रोज लगाओ रोज का ही आएगा कैरेक्टर, है ना, तो वो सारी चीजें होती है। अब देखो इसमें क्या हो रहा है, जेनेटिक डाइवर्सिटी कैसे नहीं आ रहा है, एक चीज एग्जांपल पे समझते हैं ना। ये बहुत, अ, एक दो बच्चे बहुत मतलब क्लास में पूछे भी हैं कैसे होता है करके। सपोज ये हमारा मान के चलते हैं दशहरी है ना, जो थोड़ा सा ड्राई कंडीशन में रह जाता है। एग्जाम्पल के लिए कंडीशन दे दी इसको, दशहरी है, ठीक है, इसको हम दे दिए, ये ड्राई कंडीशन में रह जाता है। तो मैं किसी के यहाँ विजिट करने गया अपने दोस्त के यहाँ, उसके यहाँ चौसा लगा था, मीठा वैरायटी, बहुत स्वीटेस्ट वैरायटी है ना, उसको लगा था, वो लेके आ गया, लेकिन उसका कंडीशन था कि वो ड्राई में नहीं लग सकता। तो हमारे लिए रूट स्टॉक ये काम कर रहा है ड्राई कंडीशन के लिए, दशहरी मान के चलो, ये एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ ना, इसकी कैपेसिटी अलग है, जब क्रॉप पड़ेगी तो ये क्या क्वालिटी बताएँगे, ड्राई कंडीशन में ये खड़ा हो जाता है। अब जो मदर प्लांट है वो तो हमें ड्राई कंडीशन के लिए मिल गया, जो चौसा कंडीशन था ड्राई में नहीं हो सकता, अब ला सकते हैं। तो दशहरी में क्या थी, वो स्वीटनेस नहीं थी, वो मीठा नहीं थी, लेकिन क्या है चौसा में हम ये लेके आ गए रूट स्टॉक, सॉरी सायन लेके आ गए, है ना। तो ये रूट स्टॉक है और ये सायन है, सभी जानते हो ना, लेके आ गए। अब इसमें हम लोग ग्राफ्टिंग कर देंगे, ठीक। तो अब ऐसा मत समझना कि दशहरी का इसमें क्वालिटी जाएगा कि अब जो इससे सीड बनेगा वो ड्राई के लिए हो जाएगा चौसा का, उसको अब अपने घर में मैं फिर लगा लूं, ऐसा कभी भी नहीं होता, ठीक है। इसका जो है सिर्फ साइटोप्लाज्मिक फ्लो ही जाता है, फ्लो जाएगा क्या है, उसकी एनर्जी फ्लो जाएगी। तो ये जो यहाँ पे खड़ा नहीं हो पाता था ड्राई लैंड में, तो ये जो खड़ा है ना यहाँ इसकी क्वालिटी को ये एब्जॉर्ब करेगा, ड्राई लैंड में खड़ा हो जाएगा। ऊपर जो क्वालिटी आएगी वो पूरा का पूरा चौसा का रहेगा, नीचे बस मदर सपोर्ट मिलेगा, ऊपर चौसा का रहेगा, ठीक है। अब चौसा का फिर सीड आ गया, सपोज इसमें आया, अब मैं वो सीड को लगा देता हूँ ड्राई के लिए तो हो जाएगा वो, ऐसा नहीं होगा, ऐसा कभी भी नहीं जाता, ठीक है, याद रखना। धोखे में भी ये मत सोचना कि इसका क्वालिटी इसमें चला जाएगा, इसका पूरा क्वालिटी सेम रहेगा, बस जो ये मदर का जो गुड़ था ना ड्राई कंडीशन में रहना, उसमें वो विथ स्टैंड कर जाएगा चौसा। अब चौसा विथ स्टैंड हमारा ड्राई कंडीशन में भी कर गया, लेकिन इसमें ड्राई कंडीशन के लिए क्वालिटी नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? क्योंकि उसमें दो गैमेट्स का फ्यूजन ही नहीं हुआ। इसके गैमेट में ड्राई कंडीशन का है, कोई भी एक जीन होगा जो उनको ड्राई के लिए वो कर रहा होगा, इसमें वैसा मीठा वाला जीन होगा, तो वो मिल के ड्राई और मीठा वाला बनना था, किसमें बनता, सेक्सुअल में। लेकिन हमारा क्या है, Plant Propagation हमारा किसमें हो रहा है, वेजिटेटिव के थ्रू। तो वेजिटेटिव थ्रू आप ध्यान रखना हमेशा कि उसमें कभी भी दो गैमेट फ्यूज नहीं होते। तो क्या हो गया फिर हमारा ये क्वालिटी वैसा का वैसा रह जाएगा। तो यही रीजन है। अब देखो चौसा लेके आया, चौसा आया, यूनिफॉर्मिटी मिली, चौसा का चौसा ही वो जैसा वहां था वही, एक दो इन्वायरमेंटल इफेक्ट तो दिखेगा, उसको तो नकारा जाता है ना, इसीलिए फाइव परसेंट नॉन सिग्निफिकेंट वाला रूल आप लोग पढ़ोगे तो वो क्या होता है कि वो एक दो परसेंट इंसेक्ट की हो गया, इन्वायरमेंटल हो गया, थोड़े बहुत जेनेटिक न्यूट्रिशन इसकी वजह से वो आएंगे, लेकिन आपको चौसा पेड़ में चौसा ही दिखेगा जो उनकी क्वालिटी वहां से आप लेके आए थे, उसमें कभी भी ड्राई कंडीशन की कैपेसिटी नहीं जाएगी, है ना। ड्राई कंडीशन में अब खड़ा इसलिए हो पाएगा क्योंकि दशहरी में वो क्वालिटी है। अब दशहरी में वो क्वालिटी है तो नीचे उसको ड्राई कंडीशन से सप्लाई करके उसके जीन के थ्रू अपना साइटोप्लाज्म उसमें फ्लो करेगा, चौसा अपना क्वालिटी का वो होगा और घर में बैठ के हम चौसा आम खा सकते हैं। उस सीड को लगाएंगे फिर वो ड्राई कंडीशन उसको मंगेगा, तो ऐसा होता है, ठीक। तो ये दोनों में क्लियर है कि क्या चीजें हमारी वेरिएशन है।
Yes sir.
हाँ, अब बात करते हैं, अब वही चीजें आएगी। देखो जो चीजें तुम्हें जानना था वो बेसिक क्लियर हो गया, अब इसके बेसिस पे तुम कर सकते हो। अब देखो एक क्वेश्चन सिंपल सा है, ट्रू टू टाइप और नॉट ट्रू टू टाइप, दो टर्म आती है, ठीक है। ट्रू टू टाइप रहेंगे, नॉट ट्रू टू टाइप। अब नॉट ट्रू टू टाइप मतलब किसमें आएगा, एग्जांपल कोई बता सकता है? Not true to type seed किसमें बनेंगे?
Sexual propagation.
वेरी गुड, है ना। सेक्सुअल में नॉट ट्रू टू टाइप मतलब मेरे पेरेंटल के जैसे होंगे नहीं, है ना। जैसे एग्जांपल हमें देख लो कि आ, आ, पिताजी का कुछ कैरेक्टर आएगा, मम्मी का कुछ कैरेक्टर आएगा, है ना। तो दोनों के साइड हम नहीं रह सकते, फिफ्टी फिफ्टी आ गया। हो सकता है ऊपर हमारे आ, और ऊपर के जो गार्जियन उनके दादा का आ गया या नाना का भी आता है ना, जेनेटिक इफेक्ट देखते हो, तो नॉट ट्रू टू टाइप होता है। तो इस, इसका आ, क्या है, not true type, true to type sexual में होता है। ट्रू टू टाइप मतलब वही कि क्लोन बढ़ रहा है तो सेम है ना। हम बात कर रहे थे यूनिफॉर्मिलिटी की, तो वही टर्म अब घूमेगा बार बार जो हम लोग बेसिक अब पढ़ लिए इससे, है ना। और सेक्सुअल प्रोपोगेशन का वही है कि नॉट ट्रू टू टाइप, उसी की वजह से जेनेटिक डाइवर्सिटी दिखेगी हमें, वैरायटी डेवलप होगी, रेजिस्टेंस डेवलप कर सकते हैं और बहुत सी चीजें। तो यही कारण है कि हमें भी हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को हम नकार नहीं सकते और कभी भी नकारा नहीं जा सकता है ना। तो ये चीजें हमारी इन दोनों को बेसिक है। सेक्सुअल प्रोपोगेशन की बात करेंगे बाय सीड, है ना। इसको तो आप लोग जब ब्रीडिंग पढ़ोगे तो और अच्छे से पढ़ोगे, सीड कैसे बनता है, क्या बनता है। हमारे यहाँ उतना ये इंपॉर्टेंट नहीं है, डील करने से अलग ही चैप्टर चला जाएगा, है ना। मेगोस्पोरोजेनेसिस, स्पोरोस्पर्टिक, ये सारी चीजें बहुत लेंदी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने जनरल बस सीड का बताया, जब ब्रीडिंग पढ़ोगे तो ऑटोमेटिक आप ये सीड के बारे में पढ़ोगे तो आ जाएगा, ठीक है। ये ये प्रोसेस आप लोग जनरली सब जानते हो, है ना। पोलन ग्रेन का जाना, पोलन ग्रेन का फिर स्टिग्मा के थ्रू नीचे जाके यहाँ पे, यहाँ पे बहुत सारे सेल होते हैं ना, एंटीपोडल और बहुत सारे सेल होते हैं, उनसे ए, अ, पोलर न्यूक्लियाई होता है। पोलर न्यूक्लियाई से जब एक सेल का फ्यूज होता है तो थ्री एन बनता है, डिप्लॉइड टू एन बनता है। तो ये सारी चीजें आप उसमें पढ़ोगे, इसमें पढ़ोगे तो ये अपने आप में एक बड़ा चीज है, है ना। तो ये यहाँ पे जानने की हमें उतनी जरूरत नहीं है, बस लेआउट है, दो गैमेट्स का फ्यूज होना, फ्यूज होके फिर ये, ओवरी में जाना, ओवरी में जाके फिर सीड बनना, फिर सीड बन के मेच्योर होना, वो बेसिक आप लोग इतना जानते हो, इसमें उतना जानने की जरूरत नहीं है। एडवांटेज अभी बात की है ना, एडवांटेज देखो, लाइव लॉन्गर, वेगरस और मोर रेजिस्टेंट टू स्ट्रेस, है ना। क्योंकि हम जब भी क्रॉस कराएंगे कोई चीज का दो गैमेट का, तो हम देख के ही करेंगे कि सपोज वो ड्राई कंडीशन के लिए था, अब ड्राई कंडीशन के कभी कभी सलाइनिटी का केस आ जाता है, तो एक सलाइनिटी वाला पेरेंट लेते हैं ड्राई, तो वो क्या हो जाएगी दोनों के लिए रेजिस्टेंस गुड। अब जरूरी नहीं कि कर दिए तो दूसरे बार में ही आ जाए, ऐसा नहीं है ना, बहुत टाइम लगता है उनके सक्सेस रेट को, है ना। ऐसा होता तो अभी कुछ भी वैरायटी कभी भी रिलीज हो जाती है, ऐसा नहीं होता, टाइम लगता है लेकिन आ जाता है। जो कि आप जेनेटिक पढ़ोगे, है ना, फिफ्टी पहले में फिफ्टी परसेंट जाएगा, उसके बाद ट्वेंटी फाइव, ऐसे करते सात पीढ़ी तक जाके नाइन्टी फाइव, नाइन फाइव कुछ होता है ना। तो ये चीजें वैसी होती है, ठीक। Easy simple convenience method, no doubt इसमें। अब ये सारी चीजें वही चीजें होगी जो आप लोग को जानते हो, ठीक। आ, कुछ चीजें हैं papaya, marigold, chilli, capsicum, tomato, Tomato can not be propagated asexual propagated, है ना। ये आजकल ये होती है। मैं बात कर रहा था आप लोगों को कि कमर्शियल और प्रैक्टिसेस याद रखना है ना, एकदम से दोनों को जोड़ मत देना। प्रैक्टिसेस को कौन करते हैं, साइंटिस्ट कर रहे हैं, उसमें प्रैक्टिस में फिर कंपेयर करेंगे, फिर बताएंगे कि नहीं भाई हमारा ये मेथड सही है, इसको कमर्शियल फिर अप्लाई करो। तो यहाँ पे बहुत जगह बार बार वो प्रैक्टिसेस ही आएंगी। बाकी कमर्शियल का मैं आपको लिस्टेड कर दिया हूँ लास्ट में, तो लिस्टेड में आप लोग को एक साथ वो एक टेबल में मिल जाएगा। ठीक, पपाया जैसे हो गया, फालसा जैसे हो गया, है ना, इन सब में क्या होता है, सीड से ही होता है, तो इनके लिए ये नेसेसरी होती है। जेनेटिक डाइवर्सिटी यही बात कर रहे थे, है ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ये अगर समझ गए, जो कि आप समझ गए होंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है जेनेटिक डाइवर्सिटी हमारे लिए, है ना। इसी के लिए हमारा अभी तक सेक्सुअल प्रोपोगेशन बचा हुआ है। New variety cultivar, no doubt अभी बात की है, न्यू वैरायटी तो इसी से दो पेरेंट क्रॉस होंगे तो न्यू वैरायटी आती है। ठीक, राइजिंग रूट स्टॉक, ठीक है, सीड से हम रूट स्टॉक ही बना सकते हैं, यहाँ से ये डेवलप हुआ है। ठीक, यहाँ से हम जो भी चाहते हैं, अगर सपोज कि चौसा स्वीटेस्ट वैरायटी है, लेके आ गए, लगा दिए, तो हम एक रूट स्टॉक बना लिए, मीठा वाला रूट स्टॉक हमारे पास है। अब उसमें दशहरी लगाएंगे तो चौसा का गुड़ उसमें दशहरी में नहीं आएगा, मीठा नहीं होगा, as a root stock use कर रहे हैं ना। तो इसीलिए हमेशा कुछ चीजें जैसे अपन बात कर रहे हैं चौसा की, चौसा को एज ए सायन यूज करो ताकि वो प्लांट में आए तो मीठा लगे। अब उसे रूट स्टॉक अगर कुछ क्वालिटी है यहाँ पे सॉइल के लिए कुछ कर रहा है कि कुछ सॉइल बोर्न डिसीज के लिए अच्छा होता है, लेकिन मेरे एरिया में वो सॉइल बोर्न है तो इसको जाके लगा दो, तो वो सॉइल बोर्न लड़ेगा, ऊपर में कोई सायन लगा दो, तो ये सारी चीजें देखने को मिलती है ना। इंजी ट्रांसपोर्टेशन एंड स्टोरेज, ठीक है, इसमें कोई नया साइंस नहीं है। ठीक, ये बात हुई नॉट ट्रू टू टाइप। ठीक, लॉन्ग जुवेनाइल फेस, इसका जुवेनाइल फेस बहुत होता है। जुवेनाइल फेस मतलब कि जो बढ़ने से लेके पूरे वो जो फ्लावरिंग के पहले का जो एज है ना, वो अवस्था, तरुण अवस्था बोलते हैं इसको, वही मतलब जहाँ पे यंग रहता है प्लांट, तो इनमें बहुत टाइम लगता है वेजिटेटिव ग्रोथ करने में, लंबा फेस लग जाता है ना। अगर नींबू की बात करेंगे तो देसी नींबू के अगर हम लगा देते हैं सीड से तो सात से आठ मह-, साल तक लग जाता है उसको आने आने में। अभी तो बहुत से गाँव में भी लगाते हैं देसी, वो चार साल पांच साल में आ जाता है, लेकिन जो देसी रहता है बहुत पहले वो सात आठ साल तक उसमें देखा गया है, इतना लंबा जुवेनाइल फेस रहता है ना। Production inferior quality fruit, no doubt दो फ्यूज हो रहे हैं, उनमें बहुत सारे फैक्टर होते हैं, जेनेटिक फैक्टर अगर उनके गैमेट से मेल नहीं खाया तो ठीक है, एम्ब्रॉय वो हो जाता है, एबॉर्शन हो जाता है, इन्वायरमेंटल कंडीशन, तो इंफीरियर क्वालिटी का नहीं मिलता है इसमें, ठीक है। वा-, वे, हाँ, ये virus Soropsis citrus virus in peach and cherry, ये ट्रांसफर भी होते हैं। गैमेट अगर आप लोग सिंपली देखेंगे तो अगर पेरेंट्स में कुछ रहता है सिकल सेल्स, तो वो ट्रांसफर होके बच्चे या उनके बच्चे दो तीन पीढ़ी तक वो पहुंच जाता है ना। तो वैसे इसमें भी होता है, कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो क्या करता है सीड्स के थ्रू ट्रांसफर भी होता है। जैसे सिट्रस का हम बात करेंगे, सोरोप्सिस, अब ये सिट्रस का एक है ना जिसका सीड से प्रोपोगेशन करते हैं, कोई याद है किसी को? एक क्रॉप है, सिट्रस के बहुत कैटेगरी है, उनमें से कोई एक है जिसको हम सीड से प्रोपोगेट करते हैं, किसी को याद आ रहा है?
Lime.
वेरी गुड, एसिड लाइम है ना, तो उसमें ये समस्या, हाँ ये उसमें क्या होगा, ये समस्या आ सकती है।
कागजी लाइन।
ठीक है। अब असेक्सुअल की वही बात करेंगे, any part of the plant है ना, अदर देन सीड, सीड को छोड़ के, ये सिंपल है, ठीक। माइटोसिस डिवीजन इन्वॉल्व, ठीक है, उसमें मियोसिस होता है, इसमें माइटोसिस होता है, याद रखना, ठीक है। तो माइटोसिस में मियोसिस डिवीजन आप लोग पढ़ोगे आगे तो याद रखना कि अगर कहीं आगे, ऐसे तो अभी तक नहीं पूछा है, बट माइटोसिस जो होता है इसमें होता है, मियोसिस उसमें होता है, है ना। Method like cutting, budding, division, layering, grafting भी होता है, ठीक है, ये डिवीजन तो ठीक है, ग्राफ्टिंग भी होता है। अब इसको हम वन बाय वन बाय पढ़ते जाएंगे कि क्या क्या होता है। तो यहाँ से जो थ्योरी पोर्शन से मे बी इतना ही आता है, ज्यादा तो उतना नहीं पूछते, थोड़ा सा घुमा के, क्योंकि यहाँ पे लंबा चौड़ा स्टेटमेंट लिखता है ना, तो इस स्टेटमेंट को पढ़ के थोड़ा सा, आ, आप लोग देखना है ना। टीचर का मैं कल जाके क्वेश्चन पे, टीचर बोल रहा हूँ, horticulture जो RHO का आया था ना पुराना, सबसे पहले छत्तीसगढ़ वाला मिला के देखा था, तो आपका रूट स्टॉक उस क्वेश्चन से आया था। आ, गुआवा के लिए सबसे अच्छा रूट स्टॉक आया, किसी को पता है? कल बताया हूँ उसको, पूसा सृजन, हाँ है ना, पूसा सीजन एक क्वेश्चन उसमें आया था।
जी।
और अभी इसमें थ्योरी में लेयरिंग से क्वेश्चन है एक, मैं देखा हूँ, तो मतलब ऐसा है कि हम जो पढ़े हैं उसके इर्द गिर्द ही वो क्वेश्चन घूमा है, तो वैसी चीजें मैं इसमें कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ, है ना। अब इसका भी वही एडवांटेज क्या होगा, ट्रू टू टाइप मिलेंगे, यूनिफॉर्मिलिटी मिलेगी, ठीक है, शॉर्ट जुबी लाइन पे उसके जो डिसएडवांटेज है उसके इसमें एडवांटेज बन जाएंगे, सिंपल है, है ना। दो लोग में जब कंपेयर करते हैं तो मेरी जो क्वालिटी नहीं रहेगी उस, वही उसकी क्वालिटी बनेगी, उसकी जो क्वालिटी नहीं रहेगी वो मेरी क्वालिटी बनेगी, तो वही चीज इसमें आपको दिखेगा, ठीक है। Benefit root stock and scion are exploited, rising of damage plant in possible, bridge grafting से हम जो प्लांट है मर गए रहते हैं, आप लोग देखो ग्राफ्टिंग के पढ़ेंगे किसमें होता है, कब करते हैं, कितने हाइट में करते हैं ब्रिज ग्राफ्टिंग, वो आएगी, ठीक है। ऑर्चर्ड रेजुलेशन, ठीक है, ये भी होता है, है ना, वो कैसे करते हैं, टॉप वर्किंग आता है, वो सारी चीजें इसमें आगे चल के है, ठीक है। डिसएडवांटेज शॉर्ट लाइफ स्पान रहता है, ठीक है। रिस्ट्रिक्शन ऑफ डाइवर्सिटी, वही उसका डिसएडवांटेज, इसका क्या, उसका एडवांटेज, इसका डिसएडवांटेज हो गया, ठीक है। डिसीज फैलने के थोड़े से चांसेस रहते हैं इसमें भी, ठीक है। ये है पूरे असेक्सुअल के पार्ट, ठीक है। तो ये सारी चीजें हम वन बाय वन यहाँ से पढ़ेंगे। कटिंग क्या है, बडिंग क्या है, ग्राफ्टिंग क्या है, लेयरिंग क्या है, स्पेशल पार्ट भी होते हैं ना, राइजोम हो गया, कॉम हो गया, कॉर्मल क्या हो गया, बल्ब क्या हो गए, आ, और बहुत सारे हैं ना, रनर्स क्या हो गए, सकर्स क्या हो गए, ये सारी चीजें हम लोग, अ, स्पेशल पार्ट में पढ़ेंगे। अभी फिलहाल यहाँ से स्टार्ट करते हैं कटिंग से, ठीक है। कटिंग का मैं आप लोग को एक फंडा बता देता हूँ। कटिंग में जनरली हम लोग तीन चीजें पढ़े हैं, ठीक, hardwood cutting, semi hardwood cutting, softwood cutting और हर्बेसियस। तो ये तीन चीजें बहुत चलती है। अब आप लोग इसको समझ गए कि कटिंग ले रहे हैं तो कहीं का प्लांट का, ये हमारा प्लांट है, ये हमारा एक स्टेम आ गया है, ठीक है। एक मिनट, ये हमारा, अ, कोई सा भी प्लांट है। अब यहाँ से हम लोग क्या ले रहे हैं, एक कटिंग यही है हमारा, इसी में तीनों चीजें है हमारा, ठीक है। एक मिनट डायग्राम बनाता हूँ तो थोड़ा अच्छे से समझ आएगा।
ब्राउन तो नहीं दिख रहा है, रेड कर देते हैं। ठीक है, ये तीनों दिख रहा है हमारा कटिंग का पार्ट। ठीक, ये हम अब ले लिए हैं कटिंग, है ना, ये कटिंग ले लिए, इसके तीन पार्ट है। अब इसमें तीन को क्या क्या बोलते हैं वो देखते हैं। सबसे पहले हम एक कटिंग, अब सपोज करो कि आप रोज को कट करके ले आया, हिबिस्कस को लेके आ गए, ठीक है। तो हम जब तोड़ते हैं, यहाँ से ये मेन प्लांट है, यहाँ से तोड़ते हैं, ठीक है, थिकनेस आगे बात करेंगे, तो क्या होता है, जो स्टेम है यहाँ से लगा हुआ ये रहता है, ये हल्का सा ब्राउन, हल्का ब्राउन मीन्स की रेडिश ब्राउन दिखता है। आप लोग जनरली देखोगे, अभी भी कभी भी जाके देखो, रेडिश ब्राउन दिखता है ना। तो वो क्या वन ईयर वाला रहता है, एक साल पुराना रहता है, ये वन, वन ईयर लिख सकते हैं, ठीक है, या ट्वेल्व मंथ, है ना। तो ये क्या रहता है, ब्राउनिश रेडिश ब्राउनिश होता है, वही हार्डवुड है, है ना। अब आपको भेज दिया जाएगा तुम हार्डवुड लेके आओ, पता चला लकड़ी तोड़ के लाए, अपने हिसाब से ले लो। उस कटिंग में भी तीनों इसमें इसको लेके आ गए तुम लोग, इस तीनों में ही ये तीनों प्रेजेंट है। अब तुम्हें लगाना क्या है, तो ठीक है, हार्डवुड कटिंग आ रहा है, तो हार्डवुड कटिंग हमारा ये होता है, यहाँ से पंद्रह से बीस सेंटीमीटर लेते हैं, ठीक है। इसके अगर थिकनेस बात करेंगे तो आगे जनरल बता रहा हूँ कि आपको प्लांट में ये पार्ट रहता कहाँ है। उसके बाद ठीक ये ब्राउनिश कलर में होंगे, एक साल पुराना होंगे। अब आगे चलते हैं, हार्डवुड कटिंग आप लोग को समझ आ गया कि वो नियर बाई स्टेम से लगा रहेगा, ब्राउनिश ये रहेगा और थोड़ा थिकनेस पेंसिल जितना रहेगा। अब उससे थोड़ी कम थिकनेस रहेगी, सेमी हार्डवुड थोड़ा ऊपर जाएँगे तो ये जो रेड इलाका दिख रहा है ना, ये मोटा हो गया थोड़ा सा, थोड़ा इससे पतला रहेगा, ठीक है, थोड़ा इतना पतला रहेगा। ये हमारा सेमी, सेमी हार्डवुड है। ये हल्का सा क्या रहेगा, ग्रीनिश और ब्राउन रेड होते होते जाएगा, मतलब ग्रीन प्रेजेंट रहेगी, ग्रीनरी टाइप रहेगा, ठीक है, ये वाला। तो ये हमारा रहता है चार से नौ मंथ ओल्ड रहता है, ठीक। तो ये सेमी हार्डवुड हो गया, ये हार्डवुड हो गया। अब ये सॉफ्ट हार्डवुड जो ऊपर का रहता है, ठीक है, ऊपर का रहता है वो सॉफ्ट हार्डवुड रहता है ऊपर का जो हम लेते हैं, ठीक है, वो, वो लगभग दो से तीन मंथ रहता है, दो से तीन मंथ ओल्ड रहता है, ठीक। ये और ये पूरा ग्रीन रहता है। इसके बाद एक आता है हर्बेसियस कटिंग या टर्मिनल, यहाँ पे एकदम पीक पे ऐसे लीफ निकला रहता है ऐसे, और यहाँ पे एक निकला रहता है, तो यहाँ को कटिंग करते हैं, वो टर्मिनल कटिंग बोलते हैं, हर्बेसियस कटिंग बोलते हैं। तो टर्म ये सारी चीजें आप लोग को एक स्टेम में, सबसे पहले हार्डवुड ये हो गया, ब्राउनिश कलर में रहेगा, थोड़े से रेड ग्रीन रहेंगे, रेड ग्रीन ब्राउन में सेमी हार्डवुड। ये जो हमारा दिखेगा वो क्या रहेगा, हमारा सॉफ्ट हार्डवुड, और हर्बेसियस जो रहेगा ये। अब जब भी कोई भी क्रॉप का बोलो हार्डवुड कटिंग इससे होता है तो दिमाग में आ जाएगा कि हाँ ये अगर हार्डवुड का कैरेक्टर पूछ दिया तो ये। अब वन बाय वन देखते हैं इनका कैरेक्टर, है ना। ये कटिंग ठीक है, portion from mother plant taken and planted is suitable potted media. यहाँ से ये सिंपल सा कट किए, कट करके इसको क्या करते हैं नीचे, इसको थोड़ा सा स्लांट कट करते हैं ना, ये ऐसा है तो ऐसे कट करते हैं। क्यों ऐसा कट करते हैं, क्योंकि सरफेस एरिया ज्यादा मिले है ना, एब्जॉर्ब करने का कैपेसिटी ज्यादा हो, ऐसे करके हम कट करेंगे प्लांट को ऐसे थोड़ा सा, तो थोड़ा सरफेस एरिया इसके कंपेयर में ज्यादा मिल गई है ना। ये देखो ये सरफेस एरिया है, ये इसका थोड़ा ज्यादा हो गया, तो यहाँ से थोड़ा एब्जॉर्प्शन रेट ज्यादा होता है, ठीक। तो हार्डवुड कटिंग, अब इससे पहले कटिंग से कुछ क्वेश्चन आते हैं, क्या होता है ये कटिंग को समझ लेते हैं। कटिंग के लिए जनरली हम जब भी लाते हैं प्लांट तो क्या होता है, वन मंथ आप लोग को पता है वो सारी चीजें फंडा हो जाएगी। तो उसके लाते क्या सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है आपको चेम्बर या आपको ऐसे जगह पे उसको रखना है ताकि उसका रूट जल्दी से डेवलप हो, ठीक है। रूट हमारा पहला टारगेट होता है। तो रूट डेवलप करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना ह्यूमस, ह्यूमस होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ह्यूमिडिटी होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ह्यूमिडिटी को सिंपली वे में समझोगे, how much how much moisture in air है ना, एयर में कितना, ऐसा डेफिनेशन उसका नहीं है, लेकिन सिंपली अगर समझोगे तो ये है कि हमारे एयर में कितना मॉइस्चर है वही ह्यूमिडिटी है, ठीक है। तो उसको लाने के लिए सपोज हम कटिंग ले आए कोई सा, उसको हम लगाते हैं यहाँ थोड़ा सा ऐसे एंगल पे, ठीक। यहाँ पे मीडिया रहता है, ज्यादातर मीडिया थोड़ा रेत वाला रखते हैं, रेत का ज्यादा रहता है कटिंग में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कट होके आया है यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा वो सॉइल जाके कंप्रेशन ना हो, ठीक। तो यहाँ ह्यूमिड, ह्यूमी, ह्यूमस होना चाहिए उसमें, तो मिस्टिंग भी करते हैं, है ना, ग्रीन हाउस पे लगाते हैं। अब एक क्वेश्चन आया था, बॉटम हीट टेक्निक किसमें प्रोपोगेशन में यूज होता है? कटिंग में होता है, लेयरिंग में होता है, बडिंग में होता है, ग्राफ्टिंग में होता है। कोई बता पाएगा bottom heat technique?
Cutting.
Cutting, very good, है ना। और कोई क्रॉप याद आ रहा है, बॉटम हीट क्रॉप किसमें?
मैंगो।
नहीं नहीं, वो तो वेपर हीट प्रोसेस है एक, उसमें वो अलग होता है, उसको ही पढ़ेंगे। बोगनविलिया में होता है, ठीक है। बोगनविलिया क्या होता है, कटिंग, जब वो बेसिकली कटिंग पे ही काम होता है। तो इसमें क्या होता है, हम लगा दिए है ना, ये सॉइल का वो है हमारा चेम्बर है, यहाँ पे हम कटिंग लगा दिए या मीडिया पे ऐसे घुसा दिए उसको, तो क्या होता है यहाँ पे हीट प्रोवाइड करते हैं, आर्टिफिशियल थ्रू थोड़ा हीट प्रोवाइड करते हैं। तो वो होता है ना, हीट होता है, ऊपर से मॉइस्चर रहता है, तो इसमें एक प्रकार से सफोकेशन वाली होती है। अरे मतलब हम लोग भी सफोकेशन क्या बोलते हैं उसको, घुटन महसूस होती है ना, वैसे टाइप का कुछ होता है। तो हीट होता है, ऊपर से मॉइस्चर होता है, तो इनमें रूटिंग के परसेंटेज बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, इसके पीछे का साइंस है ना। तो बढ़ता है तो क्या होता है, फिर यहाँ से रूट इनकी जो पीथ और क्या बोलते हैं कैम्बियम है ना, ये सारी प्रोसेस पे क्या होती है, यहाँ पे थोड़ा सा मूवमेंट बढ़ जाता है, तो हीट प्रोवाइड करते हैं, तो उससे क्या होता है, कटिंग होता है। अब उसको कितना हीट प्रोवाइड करें, तो इसको करते हैं अट्ठाईस प्लस माइनस टू, मतलब अट्ठाईस प्लस टू तीस से बत्तीस अगर लिखोगे तो आप लोग तीस से बत्तीस लिख सकते हो। अगर ऐसा आया, जनरली ये पूछा जाता है अट्ठाईस प्लस माइनस टू मीन्स कि अट्ठाईस में दो जोड़ दो या सॉरी दो जोड़ दो या दो घटा दो, है ना, ये तीस, तो छब्बीस और तीस, इसमें दो घटाओगे छब्बीस हो जाएगा, दो, दो जोड़ोगे तो तीस हो जाएगा। तो इतना बॉटम हीट टेक्निक, इसमें थोड़ा सा हीट प्रोवाइड किया जाता है, ज्यादा नहीं ना, बहुत कम है अट्ठाईस, मतलब बहुत कम, मतलब कि ह्यूमस को थोड़ा सा वो करेगा, ठीक। तो ये होती है बॉटम हीट टेक्निक। क्रॉप आ गया, ठीक। आप मैंगो में आ गया, मैंगो की बात करेंगे उसमें, ठीक है। और उसके बाद इसको किसके लिए किया जाता है, कटिंग के लिए। बॉगनविलिया में आजकल जनरली कमर्शियलाइज हो गया है, ठीक। उसके बाद क्या करते हैं, अब बात करते हैं इसका हार्डवुड कटिंग का, कि हार्डवुड पे अब आते हैं धीरे से पहला पॉइंट पे। हार्डवुड कटिंग में क्या बोल रहे हैं कि वन ईयर ओल्ड, ठीक है, हम बात किए थे, mature shoot are used, healthy non vigorous shoot is selected, ये सारी चीजें। लेंथ हम देखते हैं ना, लेंथ का बात करते हैं, ये देखो इसमें बात किए थे ना, तो ये हमारा जो था ये दिख रहा है आप लोग को, ये क्या है हमारा हार्डवुड है ना, यहाँ से हम कटिंग लेते हैं, इतने को लेते हैं, दस से पैंतालीस होना चाहिए है ना सेंटीमीटर। और बात करेंगे तो वन ईयर ओल्ड होना चाहिए, बारह मंथ का होना चाहिए, ठीक। वहीं पे दो तीन बर्ड उसमें दिखना चाहिए। अब देखो कभी भी कटिंग लगाते हो तो हम जनरली क्या करते हैं, कटिंग लाके पूरे अगर बड़े प्लांट का चाहिए लीफ के साथ रख देते हैं, लीफ के साथ कभी मत रखना, हल्के बर्ड, बर्ड भी इतने कि इतने बड़े ना हो, एकदम थोड़े से बर्ड हो, इसमें बर्ड नहीं दिख रहा है, बहुत लगता है कि हाँ ये बर्ड दिख रहा है कहीं से, है ना। स्प्राउटिंग चना जो रहता है एकदम थोड़ा सा निकलता है ना, वैसे ही टाइप का रहे वो आगे बढ़ता है, वरना अगर ज्यादा बड़ा रहेगा तो उसको भी एनर्जी के लिए सोर्सेज चाहिए रहेंगे और वहां का बर्ड खराब हो जाएगा, ठीक। तीन बर्ड चाहिए। Lower cutting just below the node, node से कट करते हैं, ठीक। और ऊपर भी नोड के कट से क्या करते हैं, अपर। ये जैसे नोड है ना, यहाँ पे हमारा नोड बना है, ये नोड बना है, ये नोड बना है, आ, ये नोड बना है, तो इसको भी नोड से कटिंग, क्योंकि क्या होता है अगर हम लोग देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, lower cutting made just below the node, ये ये है नोड, इसकी नीड से हम कटिंग करेंगे। क्यों ऐसा करते हैं, क्योंकि यहाँ एनर्जी स्टोर रहता है। अगर हम ऊपर से ही काट दिए तो हमारे इतने दूर के लिए एनर्जी नहीं है। तो नोड क्या है, यहीं से ब्रांचेस आती है, तो क्या होता है यहाँ पे अगर हम थोड़ा सा नीचे से करते हैं तो यहाँ पे एनर्जी रहती है, तो यहाँ पे जो एनर्जी चेक हो जाएगी, है ना, जाएगी नहीं, फ्लो नहीं होगी, तो यहाँ पे एनर्जी फैलती है। उसके बाद ऐसे ही इसको ऊपर से काटते हैं तो हमारा बेसिकली ऐसे तैयार होता है नोड। आ, ये रहा हमारा नोड है ये, और ये हमारा क्या है, ये नोड। तो ऊपर थोड़ा ये एनर्जी जाने के लिए यहाँ खुले करके और यहाँ रूटिंग होने के लिए करके, तो दो नोड ऐसे इनका कॉम्बिनेशन हम लोग लेते हैं। विंटर टू अर्ली स्प्रिंग में इसको करते हैं, ठीक, जहां पे डोरमेंट दिखाई देता है। अगर बात करेंगे तो ग्रेप, फीग, पोमग्रेनेट, करौंदा, ठीक है। तो आगे आप लोग को ये कम, ये अभी देखो इतने सारे आ गए हैं ना, लेकिन आगे आपको कमर्शियल लिस्ट है किसमें होता है, आपको बेसिक यहाँ को जानना है कि किसमें किसमें होता है। बहुत सारे बुक में अलग मिलेंगे, तो ये सारी चीजें क्या है, प्रैक्टिस है, और कमर्शियल मेथड मैंने आपको लिस्टेड किया हो, आपको मिल जाएगा, है ना। तो ये हार्डवुड हो गया। सेम इसी को अगर चले तो सेमी हार्डवुड ये हो गया और आपका सॉफ्ट हार्डवुड ये होगा। आगे सेम वही बातें होगी जो हम थ्योरी में बात किए। चार से नौ मंथ ओल्ड समझ गए आपको ब्राउनिश दिखेगा, ठीक है। उसके बाद आपको रूट स्टॉक ये छोटा हो जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि वो थिकनेस थोड़ी जैसे ऊपर जाते हैं वो कम होती जाती है, तो सात से बीस सेंटीमीटर। उसके ड्यूरिंग ये रैनी सीजन में करते हैं इसको, ठीक है। ये रैनी सीजन में वो विंटर स्प्रिंग में कर रहे थे। अब विंटर टू स्प्रिंग, स्प्रिंग का बताया, विंटर के बाद जैसे हम सरस्वती पूजा की ओर जाते हैं ना, तो वो स्प्रिंग का सीजन होता है, है ना। Practice in evergreen plant like mango, guava. अब देखो सेमी हार्डवुड कटिंग सर हम मैंगो में तो कभी करते नहीं, कमर्शियल होता नहीं, वही बोल रहा हूँ, ये प्रैक्टिस है, है ना। बार बार ये प्रैक्टिस, फिर उसके बाद हम जब कमर्शियल आएंगे तो आप लोग को पता है विनर ग्राफ्टिंग होता है, इपिकोटाइल होता है, है ना, इनआर्चिंग होता है, वो कहाँ कहाँ रीजन पे बेस्ड होता है। तो जब ये क्रॉप आएगी और मेथड आएगी तब हम उस पर और एग्जाम्पल पे बात करेंगे, ठीक है।
उसके बाद सॉफ्टवुड कटिंग, ये देखो सॉफ्टवुड कटिंग ऊपर का आ गया, ठीक है। हाई ह्यूमिडिटी रिक्वायरमेंट, इसके लिए और ज्यादा ह्यूमिडिटी की रिक्वायरमेंट रहेगी, ठीक। Practice under mist chamber, mist chamber ही हमें क्या करेगा, मिस्ट क्या करता है, फॉगिंग करता है। फॉगिंग करता है तो क्या होता है कि वहां पे अब क्या हो रहा है, मॉइस्चर एयर में फैल रहा है, मतलब कि ह्यूमिडिटी का डेफिनेशन हुई कि how much moisture in the air, तो क्या हो गया कि वहां पे ह्यूमिडिटी अपना मॉइस्चर में भी आ गया और नीचे सॉइल में भी वो हो रहा है। अब देखो ह्यूमिडिटी जब इन्वायरमेंट में रहेगा तो सबसे पहले हमारा क्या है, ये सॉइल है, ठीक है, यहाँ पे कटिंग लगा दिए तो दो चीज से हमारा वाटर का लॉस होता है, एक तो होगा ट्रांसपोरेशन, ठीक, ट्रांसपोरेशन मतलब प्लांट से होगा, इवोपोरेशन मतलब सॉइल से होगा, दोनों से मिलके होता है, उसको इवो ट्रांसपोरेशन बोलते हैं। लेकिन हमारे पास अभी प्लांट के पास कुछ है नहीं जिससे वो ट्रांस, ट्रांसपोरेशन करे, वाटर का लॉस करे, क्योंकि उसके पास कुछ है नहीं। तो कहाँ से लॉस होता है हमारा, ये हमारा होता है लॉस सॉइल से होता है। तो जब ऊपर इन्वायरमेंट ही हमारा कंट्रोल में है ह्यूमिडिटी मॉइस्चर में, तो ये किसको देगा, धूप तो आ नहीं रहा है, तो क्या होता है उसमें स्टैंड रह जाती है, वो वाटर वहीं पे क्या रहती है, आ, मतलब जो सॉइल में क्वालिटी पानी की रह जाती है डिमांड, वो वहां पे मेंटेन रह जाती है, इसीलिए हमें बार बार मिस्टिंग की जरूरत पड़ती है ना। तो यहाँ पे कटिंग पे जितने भी मिलेंगे आपको ह्यूमिडिटी की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। ये दो तीन मंथ होल्ड रहेगा, ठीक है। लेफ्ट इसका फिर छोटा हो जाएगा दस से पंद्रह, और टी में करते हैं ये सॉफ्टवुड कटिंग, आगे और आएगा, ठीक है। लीफ नोट कटिंग एप्पल में भी करते हैं, ये प्रैक्टिसेस पे है ना। आगे कमर्शियल में आपको बताऊंगा किसमें करते हैं, कौन से रीजन में करते हैं, क्या उस रीजन में करने का तरीका क्यों है, क्या क्यों वहां पे बेनिफिट मिल रहा है, वो आपको आगे। इसके बाद होता ये होता है एक हर्बेसियस। हर्बेसियस जनरली आप लोगों ने लीफ का देखा होगा, हब्स मतलब थोड़ा गुच्छेदार कटिंग किए लगा दिए, ठीक। तो ये सारी चीजें देखो यहाँ पे उठा लेते हैं, ये देखो ये इसमें है ना, ये सारी चीजें, ये अलग प्लांट है ना, ये प्लांट नहीं है, तो इसमें करते हैं। तो ये वही है अल्टरनेंथेरा, ठीक, इन सब में करते हैं। एक आता है टर्मिनल कटिंग, एकदम पिक क्राइसेंथेमा, क्या बोलते हैं, सेवंती आप लोग ने देखा होगा ना, उसका आप एपिकल कट करना, उसको लगा देना, वो लग जाता है ना। मैं उसका प्रैक्टिस किया होगा, अपने घर के नाली के पास लगा दो, अभी वो पूरे दिन भर वेजिटेटिव ग्रोथ करेगा, विंटर के टाइम फ्लावरिंग करता है, तो वो पूरा एक आपका अपने आप वो फैलते जाता है। एक तो सकर्स रहते हैं उसमें, और कटिंग लगा दी सकर्स भी रहेगा, ऊपर भी फैलता है, ठीक है। तो वो अपना टर्मिनल कटिंग किसमें होता है आपका, क्राइसेंथेमम में होता है, ठीक है। ये चीजें इनकी हो गई कटिंग की, ठीक। अब बात करते हैं बडिंग। कटिंग से कुछ डाउट है क्या? बेसिक अभी मैं बता रहा हूँ, बेसिक का भी ध्यान दो, है ना। तो कमर्शियल जब बात होगी कटिंग, सर ये कटिंग किसमें होता है, वो एक एक चीज लिस्टेड है, आपको वो लिस्ट एक जगह रहेगा ना कि फिग का किसमें हो रहा है, ग्रेप्स का किसमें हो रहा है, वो आपको एक साथ याद जाएगा। हार्डवुड हार्डवुड इसमें हो रहा है, सीड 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 इसमें हो रहा है, टी बडिंग टी बडिंग इसमें हो रहा है, वो एक जगह है। यहाँ पे आपको इसकी बेसिक चीजें बता रहा हूँ, जैसे हार्डवुड में पूछ दिया कि कितने मंथ होल्ड होना चाहिए, वो आपको जानना है। हार्डवुड में पूछ दिया कि आ, क्या बोलते हैं, मौसम रिक्वायरमेंट कैसा होना चाहिए, विंटर में होना चाहिए, है ना, विंटर स्प्रिंग में, है ना। सॉफ्टवुड के लिए रैनी सीजन, ह्यूमिडिफिकेशन, ये चीज आपको जानने की यहाँ चीज है, क्योंकि थ्योरी क्वेश्चन ऐसे ही बनेंगे। पूछना रहेगा बडिंग तो आपको बडिंग में रूट स्टॉक ये क्या है ऐसा नहीं पूछेंगे, पूछना रहेगा बडिंग आप रोज का बताओ किससे कमर्शियल होता है, टी बडिंग से। तो ये एक ऐसा आ, इसका तरीका है ना। अब बात करते हैं बडिंग, अगर कटिंग में कुछ डाउट हो या ऊपर के पोर्शन से तो पूछ सकते हो, है ना।
चलो आगे बढ़ते हैं। बडिंग की बात, बडिंग एक ये प्रकार का ग्राफ्टिंग ही है, है ना। किसी पहले क्या कर रहे थे, लेयरिंग और कटिंग दो चीज ऐसे हैं, नहीं दो चीज बोल रहा, हाँ, बडिंग और ग्राफ्टिंग, मतलब ग्राफ्टिंग में क्या करते हैं, कोई भी प्लांट को लाके ग्राफ्ट करते हैं, तो ये भी एक प्रकार का ग्राफ्टिंग ही है, लेकिन इसको टर्म दे दिए हैं क्योंकि इसमें सब में बड यूज करते हैं, बड के बिना कुछ नहीं होता। तो ये भी एक प्रकार का आप ग्राफ्टिंग में समझो कि इनाचिंग कर देते हैं ना, ब्रिज ग्राफ्टिंग, चीप ग्राफ्टिंग, बहुत सारी ग्राफ्टिंग आती है। तो उसमें क्या है, ग्राफ्टिंग बहुत बड़ा चैप्टर है ना, उसको कल के क्लास में करेंगे। तो ये बडिंग जो है, बडिंग में क्या होता है, सिर्फ बड को यूज करता है, और इस बड को यूज करके हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं। बड को यूज करेंगे, जब तक प्लांट हमारा डेवलप नहीं होगा बड वाला, इसको कट नहीं करते, फिर उसमें क्या होता है, आ, अपन ये एक बड लिए, यहाँ ओपन करते हैं, बड लगा दिए, यहाँ बड से ऐसा कुछ आया, इसको बढ़ने देते हैं जब तक कि ये अपने आप को एनर्जी ना ले ले, फिर इसको काट देते हैं, तो इस बड से हमारा फिर नया चीजें आना शुरू हो जाता है ना। <clears throat> तो ये बडिंग का एक process, the process of connection scion which is the bud and root stock such that the unite into the one plant, है ना। वही चीज ये बताया कि हम लोग रूट स्टॉक सायन तो आप लोग समझ रहे हो ना, रूट स्टॉक मतलब मदर प्लांट जो रूट से लगा हुआ है, सायन मतलब जो हम जिसको चाहते हैं उसको लाके लगाते हैं ना। तो ये चीजें हमारा बोलना चाह रहा है। अब इसमें जो टर्म है बड, बड आप समझ गए, बड हमारा जो फ्लावर फ्रूट जिससे हम फ्रेमवर्क चाह के आगे प्लांट करेंगे, ठीक। रूट स्टॉक मीन्स जो supporting system of the plant, root stock जो नीचे रहेगा, ये जो हमारा है ये रूट स्टॉक है, है ना। उसके बाद बात करेंगे मैट्रिक्स। जब सायन और रूट स्टॉक कंबाइन होता है, जैसे यहाँ पे हम बड ये हो गया कंबाइन हो गया ना, ये हमारा रूट स्टॉक है, ये हमारा सायन है। अब वो दोनों कंबाइन होते हैं उस प्लेस को the point at which scion is join to root stock is called matrix, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स बोलते हैं, इस पोजीशन को जिसपे हम लोग कंबाइन करते हैं। ये अब हो गया ज्वाइंट, तो इस जगह को हम मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक। Root stock one to two year old pencil thickness is selected the purpose, क्योंकि बडिंग भी क्या है, एक बहुत छोटा चीज पे बड करते हैं ना, इसमें छोटा बड ले हैं तो उतना ज्यादा मेच्योर हमें नहीं चाहिए, क्योंकि जब एक दो साल में क्या होता है प्लांट थोड़ा एकदम ही मेच्योर नहीं होता, लेकिन जो बड रहता है वहां पे फ्लो एनर्जी अच्छा होता है, तो वहां पे हम लोग बर्ड को जाके लगाते हैं, फिर वहां से बर्ड को एनर्जी सप्लाई होती है ना। वो कैम्बियम पीथ आप लोग, मैं आगे बताऊंगा जब ग्राफ्टिंग आएगा उसमें यूज है कैम्बियम पीथ का, तो उसका रोल मैं बताऊंगा कि वो कैसे फिजियोलॉजी काम करता है। बाकी आप लोग यहाँ पे इसको देखते रहिए, है ना। आगे बात करते हैं इसके टाइप्स की, ठीक। सील्ड बडिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सील्ड बडिंग को बहुत नाम से जाना जाता है, ठीक है, इसी को टी बडिंग भी बोला जाता है, ठीक। तो सील्ड बडिंग में आप लोग याद रखें, सील्ड जैसे है ना, आप मूवी देखे होंगे कैप्टन अमेरिका, उसका सील्ड क्या रहता है, गोल का था, आप उसको बोट शेप में समझिए, है ना, ऐसे शेप में रहता है, और यहाँ पे एक रहता है, तो सील्ड जैसा एक ऐसा गोला टाइप बोट शेप का, ठीक है, बोट शेप का याद रखना, ये तो टी बडिंग का है, ये रहा बोट शेप दिख रहा है आप लोग को ऐसे, तो यहाँ से पकड़ने का ऐसा, तो इसका एक क्वेश्चन सीधा आया कि बोट शेप में किस प्रकार के बडिंग में होता है, यूज होता है, तो बोट सील्ड है ना, याद रखना, सील्ड बडिंग में होता है, ठीक। इसका यही है, बोट शेप बड, ये रहा आपका स्टार लगा लो इसको, ठीक। उसमें बड क्या रहता है, two point, two point five to three centimetre use for budding, छोटा रहेगा, दो से तीन सेंटीमीटर होता कितना है ना ऐसे। लेकिन ध्यान रहे जब हम निकालते हैं तो ध्यान से, ये बहुत केयरफुल चीज है ना, तो इसमें क्या रहता है, प्रिकॉशन बहुत ज्यादा अपनाना पड़ता है, डैमेज होने के डर रहते हैं। If the bud is insert through vertical incision sealed budding, ठीक, ऐसे करते हैं। अब इसको बात करते हैं, if T shaped cut, T shaped अगर कट कर दिए तो टी बडिंग बोलते हैं, इसी को उल्टा कर दिए तो उल्टा टी बोलते हैं, ठीक। बडिंग इज डन इट, इस पे करते हैं दस से पच्चीस। अब इस पे क्यों करते हैं, क्योंकि हम ज्यादा ऊपर भी नहीं कर सकते, ज्यादा ऊपर करने से उनको एनर्जी फ्लो में दिक्कत आएगी, क्योंकि बर्ड हमारा नए चीज को डेवलपमेंट करने के लिए जा रहा है ना, तो जितना नीचे रहेगा, देखो बहुत नीचे दस से पच्चीस है ना, मतलब ये कितना होगा पंद्रह, इससे थोड़ा और मान लो पच्चीस, ये इतना, तो इतने में करते हैं ताकि यहाँ पे हमारा क्या हो सके, फ्लो जो एनर्जी फ्लो हो जाए और वहां से हमारा जो एनर्जी इन्हीं तक जाए। अब ज्यादा ऊंचाई पे करेंगे ऐसे इतना, तो यहाँ हम बट करें तो यहाँ भी एक ब्रांच होगा, यहाँ भी होगा, तो आधा एनर्जी इधर भी जाएगा, आधा एनर्जी इधर भी जाएगा, ले देखो वहां पहुंचेगा। तो यही है कि सबसे नीचे पे इसको करते हैं। Useful thick in skin short shoot, जो पतले रहते थीन है ना, जैसे रोज का इमेजिन कर लो, सिंपल सी देखे होगा आप स्किन कितना चिकना रहता है, है ना, तो वैसे थीन में इसका यूज करते हैं, ठीक। और रोज, एप्पल, पियर, पीच, ये सारे में क्या हो रहा है आपका प्रैक्टिस है, रोज में कमर्शियल होता है, बाकी एप्पल पियर पीच का आपको लिस्टेड में मिल जाएगा। यहाँ पे उतना ध्यान मत दो, ध्यान ये देना है कि ये क्या क्या चीजें इसमें टर्म में आ रही है। अब देखो टी बडिंग कैसे होता है, ये साफ आप लोग को दिख रहा है ना, ऐसे कट किए हैं ऐसे, फिर इसको ओपन करते हैं, ये देखो ओपन हुआ है, हल्का आप लोग को दिख रहा होगा, यहाँ पे बड को लगा देते हैं, फिर रैपिंग करते हैं। ये तो हो गई टी बडिंग, सिंपल सी बात। एक उल्टा टी आता है, अब टी बडिंग और उल्टा टी बडिंग में अंतर इतना है, रीजन की वजह से अंतर हुआ। एक डिसएडवांटेज था इसमें टी बडिंग में, तो उल्टा टी बना दिया गया उसको। अब वो कोई डिसएडवांटेज किसी को पता है क्या कि क्यों उल्टा टी की जरूरत पड़ गई हमें? सीधा टी में तो अच्छा प्रोपोगेशन हो रहा है, जनरली हर जगह होता है, लेकिन उल्टा टी क्यों जरूरत पड़ गई? चलो बताता हूँ, है ना। इसमें क्या होता है, देखो यहाँ पे आप लोग अगर देखोगे, अगर ये इमेज दिख पा रही है क्या आप लोगों को, या बना देता हूँ, है ना, तो उसमें ज्यादा समझ आएगा। एक मिनट, बड़ा सा बनाता हूँ। ये ऐसा है ना टी का, ठीक है, ये टी है, ठीक, इसमें इमेज में अच्छा नहीं भरा है। तो टी में क्या होता है ऐसे, और ये ओपन भी है, तो ऊपर भी ओपन हो रहा है, ये वाला, ये वाला देखो पोर्शन यहाँ से आप लोगों को दिख रहा है ऊपर, और ये भी ओपन। तो क्या होता है, जब रेनी सीजन में इसको करते थे, तो रेनी सीजन में करते थे तो यहाँ पानी जाके भरता था, पानी भरने के चांसेस, हालांकि वैपिंग हो रही थी, लेकिन क्या होता था, पानी भरने के चांसेस ज्यादा हो रही थी। तो इसीलिए जो रेनी एरिया थे जो उस एरिया में उल्टा कर दिया टी को, ठीक है। तो ये जब उल्टा हो जाएगा तो देखो इधर कैसे पैक दिख रहा है, है ना, ये जब उल्टा हो जाएगा तो एक ही लाइन है, तो यहाँ तो सोर्स बहुत ज्यादा थे पानी जाने का, लेकिन अब इसको हम उल्टा कर दिए, ऐसे कर दिए, ऐसे कर दिए, तो क्या हो गया, यहाँ से पानी आने का सोर्स कम है, तो फिर इसको क्या कर देते हैं, रैप कर देते हैं। तो फिर उससे क्या हो गई, तो जो रेन कंडीशन में जो दिक्कत हो रही थी, फंगल अटैक होना, वो सारी चीजें फिर उल्टी टी में होना स्टार्ट हो गया। तो फिर उसके बाद वो समझ उल्टा टी इसलिए नहीं चल पाया क्योंकि हम जनरली बडिंग ग्राफ्टिंग जो भी करते हैं, हम तो नर्सरी में करेंगे तो हमारे लिए वो रेन समस्या खत्म हो जाती है, नर्सरी में करते हैं तो बारिश की समस्या नहीं आती, इसलिए उतना ज्यादा टी, अ, बडिंग नहीं चल पाया, उल्टा टी है ना, तो इसीलिए टी बडिंग कमर्शियल हमारा बहुत सारे क्रॉप में होता है, आपको दिखेगा आगे, है ना। तो ये चीजें उल्टे टी और टी के कंडीशन की बात पे। पैच बडिंग की बात करेंगे, नाम से ही है पैच बडिंग इसमें, है ना, ये देखो पैच बन रहा है ना, पैच बडिंग करके फिर इसको लगाते हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे सिंपल सा पैच कर दिए हैं। यहाँ पे ऐसे पैच को लेते हैं जहाँ पे कोई बर्ड का हो, बर्ड नहीं रहे तब भी चलता है, लेकिन बर्ड का अगर कोई यहाँ सपोज, अ, स्टेम होता है ना, यहाँ पे कहीं बर्ड होता है, इसको ऐसे पैच निकालते बनता, वो डैमेज हो जाता है, निकालते बनता तो ये सक्सेस रेट और ज्यादा अच्छा हो जाता है। अगर नहीं है तो इसको ही एनर्जी, देखो बर्ड आप लोग लेते हैं, हम लोग ले रहे हैं तो ये बर्ड ले रहे हैं ना, ये अपन ला रहे हैं बर्ड छोटा सा, जो भी ऐसे समझ लो, ये हमारा यहाँ से बर्ड निकलेगा, ये हमारा रूट। तो यहाँ पे जब हम लोग कट करते हैं ना, पैच बनाते हैं, इसी में समझ लो यहाँ पे, तो या-, याद रहे कि यहाँ जो बर्ड उसमें था इस प्लांट में, उसका उभरा हुआ पार्ट यहाँ रहे, फिर इसको ऐसे इसी में लगाते हैं ताकि इतना जल्दी सक्सेस रेट होता है इसमें, ऐसा करने से वो इसका भी फ्लो उसमें चला जाता है ना, साइटोप्लाज्मिक फ्लो जो एनर्जी फ्लो है उसमें चला जाता है, तो वो ज्यादा सक्सेस रेट होती है, ठीक। इसमें बात करेंगे आंवला जामुन में पैच बडिंग होता है, ठीक, रेक्टेंगुलर शेप बड, ठीक है, रेक्टेंगुलर शेप अगर बात की तो ये हो गया, शील्ड शेप हो गया तो वो हो गया, ठीक। For planting, uh, placing bud in season of 2 to 3 centimetre size is prepare, 2 से 3 सेंटीमीटर ज्यादा बड़ा नहीं लेते, इसको भी, इसको भी सेम है। अब ये सारे फंडे, अ, बडिंग में वही होंगे, कितने कितने लेते हैं, क्या क्या लेते हैं, ये चीजें। चिप बडिंग में चिप निकाले, छोटा सा चिप छील के, है ना, ये देखो इसमें दिख रहा होगा, ये चिप दिख रहा है आप लोगों को, तो ऐसे निकालते हैं, पूरा मेथड है, फिर उसको ऐसे करके लगा के टैप मार देते हैं। तो इसमें देखो practice during period of lack and low sap flow, sap flow मतलब कि जो उनकी, अ, जूस की जो प्रवाह है ज्यादातर कब कम होती है, डॉर्मेंट सीजन में, तो अगर उस पर ना दिया जाए, ज्यादातर सीधा यही पूछा जाता है, period of lack and low, low, uh, sap flow जब रहेगा तो हम कौन से मेथड का यूज करते हैं, तो चीप बडिंग का करते हैं। उसमें क्या है, फ्लो कम रहता है डॉर्मेंट टाइम पे, है ना, वो डॉर्मेंट में चले जाते हैं प्लांट, तो उस टाइम पे इसको करते हैं, ठीक है। Grape variety are propagated during dormant season, ये आगे एग्जांपल आपका है ना, डॉर्मेंट सीजन में करते हैं इसको। Bud is taken from scion shoot along with the wood, wood के साथ हल्का सा उसको लिया जाता है ना, जब कटिंग करते हैं तो हल्का सा, अ, जो हमारा बड लेते हैं, इसमें देखो ये रहा हमारा बड रहा ये, तो हमारा किसके साथ ये दिख रहा है आप लोगों को क्या, अ, वो थोड़ा सा वुड के साथ लेके रखे हैं, इमेज में क्लियर करता हूँ आप लोगों को शायद दिखे।
ये इसमें देखो ये इतना बड़ा है, वो सारे बर्ड नहीं है ना, ये जो बीच में दिख रहा है काला काला हल्का सा ये वाला, यही हमारा क्या है बर्ड है, तो उसके साथ वुड के साथ लेते हैं, ठीक है, ताकि रैप करते बने। और चूँकि ग्रेप्स में कर रहे हैं तो ग्रेप का प्लांट इमेजिन करो, है ना, उसमें जब तक हम सहारा नहीं देंगे बर्ड बेचारा कहाँ सर्वाइव करेगा। तो ये चीजें चूँकि चीप में पूरा ही निकाल के फेंक देते हैं ना, तो चीप में क्या है उसके पास अब ढकने के लिए क्या है, तो थोड़ा सा ऐसे है, यहाँ बीच में बर्ड रहेगा, तो ऐसे करेंगे, फिर इस टैप के साथ बाँध देते हैं। <clears throat> रिंग बडिंग, रिंग बडिंग का सबसे एक एग्जांपल क्लासिंग, इसमें रैपिंग करने की जरूरत नहीं होती है ना, क्योंकि ऑलरेडी ये रिंग के समान, देखो यहाँ पे रिंग निकाल रहे हैं, ये रहा, और ये बहुत ज्यादा आ, आ, क्या होता है, दिक्कत होती है इसमें, बनता ही नहीं है, करते हैं ना, अपने टाइम में हम लोग को प्रैक्टिकल दिया गया था, किसी से नहीं हो पाया था ये, तो ये बहुत दिक्कत होती है क्योंकि ये देखो ये टूट जाता है, कैसे निकाले ऐसा करके, है ना, तो ऐसे निकालते हैं, फिर इसी को ऐसे करके अगर लगा दिए, ये देखो रिंग बडिंग दिख रहा है, ये लग गया, इसको रैप करने की जरूरत नहीं होती है ना। तो इसको जब आप रैप नहीं कर रहे सर, खुला है, पानी आएगा, मॉइस्चर आएगा, फंगल अटैक होगा, ऐसा नहीं, इसको कंट्रोल कंडीशन में रखते हैं ना। हम कभी भी जब बात करेंगे कटिंग बडिंग ग्राफ्टिंग लेयरिंग की, लेयरिंग तो ओपन कंडीशन में कर लेंगे, गुआवा का सर्पेंटाइन माउल्ड करते हैं, लेकिन इन सब चीजों का जब हमारे पास साधन है तो कंट्रोल कंडीशन पे रखते हैं, ठीक है। तो ये चीज क्या है हमारा, इसमें रैपिंग की जरूरत नहीं होती। अब कमर्शियली यहाँ पे याद रखो बेर, इसका क्वेश्चन पूछा जा चुका है ना, रिंग बडिंग किसमें होता है, तो इसको यहाँ से अच्छे से याद रखो, बेर में होता है, ठीक है। The bud wood in made fit on the root stock, इनको वही सिंपल सा है, रूट स्टॉक में फिट करते हैं, ये हमारा रूट स्टॉक था, इसी में हम लोग फिट कर दिए, ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है। उसके बाद two to five three centimetre bark is taken out from, हर जगह यही मिलेगा आपको, ज्यादा बड़ा लेना नहीं है क्योंकि एनर्जी फ्लो में दिक्कत आएगी, है ना। तो ये चीजें है। रिंग बडिंग क्लासिक एग्जाम्पल बेर है, बेर में होता है, बेर का याद रखिए इसका सक्सेस रेट ज्यादा है ना। ये देख सकते हैं आप लोग कैसे रिंग बडिंग होता है, ये देखो इसमें बर्ड दिख रहे हैं आप लोगों को, ये रहा। फॉर्केट बडिंग, फॉर्केट बडिंग भी एक मेथड है, ये सबसे ज्यादा कमर्शियल होता है रबर में, रबर का है ना, रबर में ये कमर्शियली होता है, ठीक। अब देखोगे इसमें क्या होता है, वही फिर बात आ गई, बर्ड आपको जो बेसिक फंडा है वो आप समझ गए, टू टू थ्री सेंटीमीटर है ना, और विड्थ की बात करेंगे ये, तो क्या होता है कि similar size incision on the root stock five to ten centimetre. इसमें क्या होता है कि ऐसा टाइप का निकल, ये है ना, आ, कैसे बताऊँ इसको, ऐसे है तो ऐसे निकलता है ना, ऐसे करके ये जो है छाल जो छीलते हैं, ये देखो उसको ऐसे निकालते हैं, फिर यहाँ बर्ड को लगाते हैं, फिर हल्का सा पूरा नहीं ढकते ना, वो जहाँ तक जाता है वहाँ तक ढकते हैं, तो फॉर्केट बडिंग का ये रहता है, ठीक है। तो इस टाइप से उसको करते हैं, और किसमें किया जाता है, रबर में किया जाता है। ये रहा आपका बडिंग का पूरा लिस्ट है ना, किसमें किसमें कितना कितना, देखो टी बडिंग का कितना हो रहा है, इसमें भी हो रहा है, आपको ये अलग अलग मिल जाएँगे, ठीक है। लेकिन ये क्या है आपका कमर्स बुक से है, आपको और मिलेंगे तो बताना, डाउट इसमें बहुत डाउट रहता है, जितना बुक देखोगे बहुत वेरिएशन आएगा। आप कोशिश करना बुक ही देखना, आप ऑनलाइन मत देखना, ऑनलाइन में दिक्कत होती है ना कि ये चीजें आप लोग को अलग अलग मिल जाएगी, ऑनलाइन हमेशा प्रैक्टिस बताएगी। रबर में देखो फॉरकट बडिंग हो गया, और उसके बाद बेर में बात कर रहे थे, रिंग बडिंग कमर्शियल टीवी दे रखा है, लेकिन रिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। बेल में पेज आपका ये क्वेश्चन आया है आपके RHEO में।
जो हुआ था, है ना, पैच बेल किससे प्रोपोगेशन होता है, तो आ, किससे होता है आपका पैच बडिंग से। दो दिन के क्लास में लगभग दो दो क्वेश्चन तो दिख ही गए हैं ना। ये रूट स्टॉक का बहुत इंपॉर्टेंट होता है, रूट स्टॉक और आपका ये क्या बोलते हैं मेथड ऑफ प्रोपोगेशन, है ना, ये चीजें हैं। आंवला भी टी बडिंग, पैच बडिंग, आलमोड भी है, ठीक है, ये तो स्पेसिंग है। तो आप यहाँ से एक बार सबको देख लो, यहाँ देखने से क्या हो जाएगा, टी बडिंग का खेल खत्म, मतलब बडिंग का खेल खत्म, कि बडिंग तो इतने में हो रहा है, है ना, इतने में हमारा बडिंग का काम होता है। आगे जैसे लेयरिंग पढ़ेंगे, सेम लेयरिंग में भी होगा कि लेयरिंग का मैं लिस्टेड दे दूंगा किसमें होता है। फिर ग्राफ्टिंग पढ़ेंगे तो ग्राफ्टिंग का थोड़ा है बड़ा चैप्टर, तो उसको ही बता दूंगा कि उसमें क्या होता है। तो आप यहाँ से ये पकड़ के चलो, पूरे सार है ये। उसके बाद जब हम बात कर रहे थे थ्योरी का, तो थ्योरी का थोड़ा ध्यान रखना कि हार्डवुड में कितना ओल्ड लेते हैं, किसमें रैपिंग नहीं करते, है ना, तो वो अंदर की बात है, अंदर की स्पेशलिटी याद रखनी है। बाकी क्या है, पढ़ने का तो कुछ भी पढ़, आ जाएगा, होने का तो लिस्ट पढ़ोगे इतना निकल जाएगा, लेकिन कहीं पे पूछ दिया कि कौन हाँ सीजन हम लोग कटिंग में विंटर सीजन स्प्रिंग सीजन में यूज करते हैं, कौन रेनी सीजन में यूज करते हैं, तीनों कटिंग में से कौन से कटिंग में ह्यूमिडिटी ज्यादा चाहिए रहता होता है, है ना, तो ये सारी चीजें आपको थ्योरी पढ़ने से मिलेंगी, ठीक है। तो ये रहा इनका आ, क्या बोलते हैं <clears throat> क्लासेस, है ना। अब ये थोड़ा क्वेश्चन प्रैक्टिस है, आप लोग को इसको, ये थ्योरी बेस पे है तो आप लोग इसका आंसर करो, गलती यहाँ करो, है ना, ये ज्यादा बेटर रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। तो कोई कौन बताएगा इसका आंसर क्या होगा? Objective of plant propagation is are, क्या हो सकता है ऑब्जेक्टिव?
Option D.
डी हो गया है ना, इसमें दिख रहा है, ठीक है। यूनिफॉर्मिटी, ठीक है। अब यहाँ पे मत समझना ये कि प्रोपोगेशन पूछ रहा है तो सिर्फ वेजिटेटिव का पूछ रहा है, प्रोपोगेशन पूछ रहा है मतलब सीड भी हो सकते हैं और वो, ठीक, यहाँ पे मेंशन करता सीड या वेजिटेटिव, है ना, तब यहाँ पे फिर ढूंढते। अब देखोगे सर ये तो सीड का होगा तो ये तो नहीं होगा, तो नहीं होगा ना ये, तो इसलिए जनरल वे में पूछा है। पर इसके दो टाइप है ना, तो दोनों टाइप को मिला के पूछा है, मतलब दोनों के एडवांटेज इसमें आ जाएंगे। यूनिफॉर्मिटी दिख जाएंगे, रेजिस्टेंस ये दिख ही जाएंगे, अर्ली बियरिंग आपको किसमें दिखेगी, वेजिटेटिव में दिखेगी, है ना। तो ये सारी चीजें क्या है। Which of the following is not the disadvantage of asexual propagation, not पूछा है, डिसएडवांटेज नहीं है, मतलब वो बोल रहा है कि इसका एडवांटेज है ना। इसमें अब जल्दी जल्दी मत करना, इसका कौन आंसर बताएगा?
C.
Sir option A.
ये पहले इसको, चलो इसको पहले सॉल्व करते हैं ना, क्योंकि इसमें क्या है कंफ्यूजन हो जाता है।
Option C.
हाँ ऑप्शन सी, ठीक है, चलो देखते हैं पहले, है ना। नॉट डिसएडवांटेज किसका, असेक्सुअल का, मतलब असेक्सुअल का बोल रहे हैं, मतलब अ, अपना क्या बोल रहे हैं, वेजिटेटिव का बोल रहे हैं, है ना। तो नॉट डिसएडवांटेज असेक्सुअल, मतलब असेक्सुअल का एडवांटेज पूछ रहे हैं, तो डिसएडवांटेज तो ये है, लिमिट डाइवर्सिटी रहती है इसमें, ठीक है, इसका डिसएडवांटेज है, ठीक। उसके बाद ये तो नॉन तो खत्म हो जाएगा। उसके बाद क्या बोलता है, शॉर्ट लाइफ स्पान, और उसके बाद short juvenile phase and flowering. तो ये दोनों में कंफ्यूज होगा कि शॉर्ट जुवेनाइल फेस होगा कि शॉर्ट लाइफ स्पान होगा, इसका अंतर बताओ।
ये एडवांटेज में आता है जो सी वाला है।
हाँ, तो हमारा आंसर शॉर्ट लाइफ, इसका लाइफ छोटा होता है ना, तो क्या बोल रहे हैं कि not the disadvantage of asexual. Disadvantage में क्या है, एक मिनट, इसका कंफ्यूजन वाला है ना, which of the following is not the disadvantage of asexual propagation, short life span, तो इसका एडवांटेज है, हाँ ठीक यही है, ठीक है। तो क्या होता है कि शॉर्ट लाइफ स्पान होता है, इसका क्या है, अ, दिक्कत करता है, ठीक। Short juvenile phase and flowering, ये, ये इसका क्या है, एडवांटेज है कि जल्दी आता है, आप लोग ने देखा है जुवेनाइल फेस। और जैसे सेक्सुअल की बात करें तो सात आठ साल लग जाते हैं, किसमें लग जाते हैं, ग्रेप्स की बात, सॉरी सिट्रस की बात की है ना, तो उसका हो जाता है ये। Sexual propagation is used for, अब देखो यहाँ से पढ़ो, यहाँ पे वही राइजिंग राइजिंग बोला है, लेकिन राइजिंग का टर्म हम लोग यूज किए थे, किसके लिए यूज करते हैं,
Sir small
Option A sir.
कौन सा आएगा?
Option A.
देखो सबसे पहले नहीं पता रहता तो आंसर जो गलत है उसको ढूंढो, है ना। तो गलत ये है स्मॉल प्लांट, ये तो गलत हो गया। स्मॉल प्लांट हम क्यों चाहेंगे, हमें तो थोड़ा अच्छा खासा चाहिए। प्लांट कटिंग क्यों करेंगे हम, प्लांट कटिंग सेक्सुअल से, तो हमारा रूट स्टॉक है ना, हमारे पास सीड है तो सीड से हम क्या बनाएंगे, रूट स्टॉक, आगे बात किए थे, है ना, तो ये क्या आ जाएगा, रूट स्टॉक, ठीक है। उसके बाद the stem taken from the hardwood cutting should be, हमारा क्या होना चाहिए, हार्डवुड कटिंग कितना ईयर होना चाहिए,
One year old.
One year है ना, आ, ठीक है। आ, पुष्कर ये बताओ ये वाला किसमें आएगा,
Semi hardwood.
आ, सेमी हार्डवुड आएगा कि, आ, एक और था, तीन पार्ट है hardwood, semi hardwood, soft.
Semi hardwood.
Semi में अब चार से नौ था क्या वो तो, है ना।
Soft.
पहला क्या है, एक साल हार्डवुड, सेमी हार्डवुड चार से नौ, और सॉफ्ट हार्डवुड दो से तीन मंथ, और एक मंथ हर्बेसियस, है ना, वो पे लिस्ट पे है, वो देख लेना एक बार, है ना। तो ये थोड़ा सा एक साथ आ जाता है, कंफ्यूज हो जाता है। उसके बाद budding is which boat shaped bud inserted on the stalk, boat shape, boat shape में कौन सा होता है,
Slide slide budding.
Option B.
हाँ सील्ड बडिंग, हाँ सील्ड बडिंग याद रखना, कैप्टन अमेरिका देखते होंगे तो उनके पास सील्ड रहता है, सील्ड मतलब एक कवच है ना, तो वो थोड़ा बोट शेप में रहता है, तो वही हमारा ये है।
Sorry, shield budding.
इसी को और क्या बडिंग बोलते हैं, कमर्शियल अभी ये
budding.
T budding. T budding.
टी बडिंग है, Very good, T budding. Ring budding commercial किसमें होता है,
Ber.
Bare.
पेड़ में।
बेर में होता है, ठीक है, वेरी गुड। रिंग बडिंग ये आ गया है ना, वही चीजें क्वेश्चन है ना, ठीक, ये रहा रिंग होता है। आंवला इज प्रोपोगेटेड थ्रू, आंवला किसके थ्रू करते हैं,
Sir patch और
पैच कमर्शियल है ना, पैच कमर्शियल है इसमें, ठीक। तो थोड़ा यहाँ तो दो चीज आप लोग पढ़ रहे हैं, लेयरिंग तो खत्म ही हो जाएगा, ग्राफ्टिंग खत्म ही हो जा रहा है, है ना। पहले अगर नहीं समझ में आता कुछ भी, आप गलत को बाहर करो, ठीक है। यहाँ दो चीजें, अब तुम्हारे पास फिफ्टी फिफ्टी केबीसी वाला काम हो गया। अब चीप बडिंग तो चीप में पूरा निकाल लेते हैं, लेकिन पैच में क्या है, हमारा प्लांट को अब थोड़ा ये फील करो कि प्लांट तो हमारा अच्छा खासा मोटा है, चीप हमारा किसमें जा रहा था, ग्रेप्स में कर रहे थे, तो प्लांट हमारा क्या है, आंवला अच्छा खासा रहता है, तो उसके लिए पैच आराम से बना सकते हैं उसमें, है ना। तो पैच बडिंग, ठीक है, यही था इसमें। और कल एक बुक बोल रहा था ना कोई, अभी शायद वो कनेक्ट नहीं है, तो बुक एक है ना, श्रीवास्तव सर की बुक है उद्यान, हिंदी की वो बुक है, वो आप लोग थोड़ा चाहो तो पढ़ सकते हो, बहुत इजी में है, हिंदी में है और बहुत अच्छे उसमें लिखा गया है, ठीक है। तो शायद आप लोग को ये दिखेगा क्या, यहाँ से मैं ब्राइटनेस बढ़ा के दिखा देता हूँ आप लोग को, ठीक है। ये वाली बुक है, देख लो, ये दिख रहा है क्या, ये वाली बुक है, ठीक है। तो आ, ये ग्रीन कलर की है, बहुत अच्छी बुक है, ये अपने यहाँ की पब्लिकेशन है श्रीवास्तव सर की। तो इसमें हिंदी में बहुत है, आपके जो व्यापम के जो क्वेश्चन के रहते हैं ना तरीका, क्योंकि ज्यादा डेप्थ नहीं होता, उसके लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। तो उसी से मैं प्रीफर करता हूँ और चार बुक से। तो ये सारी चीजें, अब कटिंग हो गया, बडिंग हो गया, और असेक्सुअल सेक्सुअल प्रोपोगेशन, उनके फंडा में कुछ दिक्कत आई क्या आप लोगों को कुछ यहाँ पे कि समझ नहीं आ रहा सर ये चीजें क्या होती है?
सर एक जगह पे आप बताए थे उल्टा टी शेप क्यों लेते हैं शील्ड एटी बडिंग में?
हाँ उल्टा, हम्म। और एक जो टी हमारा कमर्शियल सब जगह चलता है, उल्टा टी इसलिए यहाँ रैनी होता है, वहां पे देखे होंगे कि जब ओपन करे तो ये टी एरिया जो था ना ऐसे ओपन करे, ये भी ओपन हो रहा था, तो ये एरिया में क्या हो रहा है, पानी जब थोड़ा रहता है, हम तो रैपिंग करेंगे लेकिन फिर भी क्या होता है कभी कभी चांसेस रहते हैं, अगर हम जाके टी बडिंग प्लांट में ही करते हैं या कहीं पे करते हैं तो क्या होता है उसमें पानी जाते थे, हैवी रेनफॉल जहाँ होता है उस एरिया में ये दिक्कत होती है, तो उसको उस जगह पे अपन उल्टा टी कर देते हैं ऐसे, तो हमारा एंटर एरिया क्या हो जाता है, एक हो जाता है ऐसे टी में, ये तो बंधा रहेगा, यहाँ तक कैसे आएगा, बहुत सारा बंधा रहता है, तो उल्टा टी कर देते हैं, ठीक है। लेकिन कमर्शियल अब उसका चलने का रीजन ये नहीं हुआ टी उल्टा टी का, कि अब तो हम सब चीज अपना नर्सरी में कर लेते हैं ना, सब प्लांट को अब क्या कर रहे हैं इन इन विट्रो कंडीशन में आ रहा है, तो सब हमारा कंट्रोल में रहता है, इसलिए उसका सक्सेस रेट नहीं है। अगर बाई चांस कहीं से आ गया टी बडिंग का, क्यों उल्टा टी बडिंग का क्या इंपॉर्टेंट है तब करना, बाकी अभी तक तो नहीं आया, मैं पढ़ते पढ़ते देखा इसलिए बता दिया, अभी तक ऐसा क्वेश्चन इससे नहीं आया है, ठीक है।
Okay thank you.
Sir दो टाइप
और
सर एक और क्वेश्चन पूछना था सर कल का। सर ये बनाना को तो फिलर क्रॉप के रूप में क्यों नहीं लेते सर ये पूछना था सर।
क्या क्या पूछे एक एक करके,
हाँ, कल बताए थे सर मतलब फिलर क्रॉप नहीं लेते हैं बनाना को करके बोल रहे थे तो पूछना था सर।
आ, क्यों नहीं लेते ऐसा पूछना है।
हाँ हाँ, नहीं ऐसा एकदम से नहीं लेते ऐसा नहीं है, लेकिन ऑप्शन में अगर बनाना पपाया रहे तो पपाया मानना है ना, क्योंकि बनाना क्या है, एक तो सबसे ज्यादा आपने सुना होगा फ्रूट क्रॉप में सबसे ज्यादा पानी किसको चाहिए रहता है, बनाना को, ठीक है। बनाना, और ऊपर से उनका देखिए वो किधर से सर्कर्स निकलते हैं ना, और वो वन टाइम रहता है, एक बार आया ठीक है, तो आप अगर प्रैक्टिस में जाओगे एक बार ले रहे हो खत्म करो ठीक, लेकिन बनाना ऐसा है कि एक लिए उसको खत्म किया, उसके साइड से सकर आया, उसके बढ़ने दियो फिर लिए, तो वो क्या करेगा हमारा ऐसे फैलते जाएगा। और हमारा क्विंकन सिस्टम का क्या सिस्टम है कि दस दस मीटर का है, तो हमारा प्लांट भी ऐसा हो कि छोटा रहे, तो सबसे अच्छा रहता है पपाया, जो पूसा नन्ना है ना हमारा छोटे हाइट का, ठीक है, वो हम लेते हैं ज्यादातर चीजें, हमारा पपाया ही बहुत ज्यादा कमर्शियल पे उसमें लिया जाता है। और अगर आपको कहीं पे लगता है कि सर बनाना भी कहीं पे पड़ा है तो मैं उसको और आ, हो सकता है तो आप, आप भेजिए, या तो मैं उसको कहीं से जस्टिफाई करके आपको भेजता हूँ। अभी तक मैं ऐसा नहीं पाया हूँ कि बनाना का देखा हूँ, है ना, ज्यादा क्वेश्चन पपाया पे आया है, एक दो जगह मैं पढ़ा हूँ। बाकी उसका रीजन पे यही रीजन हो सकता है कि साइड में सकर्स आते हैं, तो साइड में सकर आते तो ऐसे फैलेगा और वो पानी ज्यादा लेगा तो हमारा कास्ट भी बढ़ेगा। तो पपाया एक बढ़िया सिंपल, हर साल दो चार पाँच छह पानी जो भी लगा लगा, लेकिन इसमें क्या है, सकर्स में क्या आता है, सॉइल थोड़ा क्या हो जाता है, आ, आ, क्या होता है थोड़ा सा क्या बोलना चाहिए, हार्डनेस उसका चला जाता है ना, क्योंकि सकर्स बहुत ज्यादा वो होते हैं, आप लोग ने देखा हो कितने पानी चाहिए रहते हैं। और थोड़ा सा बनाना में एज पेयर पपाया बहुत ज्यादा डिसीज भी आती है, हर स्टेज में डिसीज देखने को मिलती है। पपाया में वायरस आया काट के फेंको ठीक है, अब वो तो दूसरे में जाएगा नहीं जाएगा वो अलग मैटर है, लेकिन बनाना में क्या है डिसीज का बहुत ज्यादा होस्ट का एक काम कर सकता है, ये भी एक रीजन है ना। और अगर आप जैसे कहीं पढ़ा होगा कि सर बनाना भी यूज दिया है कहीं पे, तो फिर मैं उसको और एक बार मैं रिवाइज करके देखता हूँ कि उसने दिया है तो क्यों दिया है ऐसा ऐसे करके, है ना, ठीक है।
दस।
सर ट्रू टू टाइप एक बार एक्सप्लेन करिए।
और हाँ क्या बोले? <clears throat>
ट्रू टू टाइप का मतलब थोड़ा सा बताइए।
हाँ ट्रू टू टाइप देखो, ट्रू टू टाइप क्या होगा कि जैसे मेरा ये हाथ है, क्लोन बनाना है, आप लोग ने वो मूवी देखा है क्या, रोबोट, आ, क्या बोलते हैं रजनीकांत का रोबोट, बहुत सारे अपने ही वो बना लेते हैं, वो क्लोन है, तो वही ट्रू टू टाइप है। मैं अपना हाथ काट के अगर क्लोन बनाऊंगा तो सेम ही आएंगे, इसमें कोई पर हरा नीला पीला तो आएगा नहीं, है ना, क्योंकि ट्रू टू टाइप मेरे पार्ट से मर रहा है। जैसे मैं क्या ट्रू टू टाइप में क्या होता है कि आ, मैं तुम्हारे यहाँ क्या ले, अभी बताया मैं, मेरा ये समझ के दशहरी पेड़ है, मैं चौसा इसमें ग्राफ्ट कर रहा हूँ इस साइड में, तो इससे क्या होंगे, चौसा ही निकलेंगे, कोई नया वेरिएशन इसमें नहीं आएगा, आपको दशहरी का आम इसमें नहीं लगने मिलेगा, ठीक है, चौसा ही आएगा। तो ये ट्रू टू टाइप हो गया, सत्य मतलब सेम ही आ रहा है। लेकिन नॉट ट्रू टू टाइप क्या होगा, दो गैमेट जब फ्यूज होंगे, सपोज कि एक गैमेट के पास क्या है, डिसीज रेजिस्टेंस क्वालिटी है, एक के पास क्या है, कीपिंग क्वालिटी है, अल्फांसो के पास कीपिंग अच्छे से रख सकते हैं, एक कोई वैरायटी है रत्ना जो स्पॉन्जी टिश्यू के लिए रेजिस्टेंस है। अब इसमें अल्फांसो में क्या आता है आपका स्पॉन्जी टिश्यूज, रत्ना में नहीं आता। इसको कर दिए मर्ज, तो इसको अगर करते करते चले गए तो हमारा कोई एक कैरेक्टर आ गया। अब सिंपल सी बात है, मैं और मतलब मेरे पेरेंट्स जो रहेंगे उनसे तो मैं सिमिलर हूँगा ही नहीं, अलग ही हूँ, है ना। ना आंख तो है लेकिन आंख मिल रही है क्या उनसे, तो नहीं मिल रही, तो ये क्या नॉट ट्रू टू टाइप हो गए, हम लोग अलग हो गए, मतलब दो गैमेट आके फिर जो हम अलग बन गए। लेकिन जब भी हम क्लोन की बात करते हैं असेक्सुअल में, तो हमेशा क्या होता है, ट्रू टू टाइप ही आएंगे, ट्रू टू टाइप आएंगे, इसी वजह से यूनिफॉर्मिलिटी है, है ना, उसका पहला कैरेक्टर तो ये होता है। अब इसी को जब हम वहां जाएंगे, आप क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, ये क्लियर हो गया है ना। जब हम पढ़ेंगे तो ट्रू टू टाइप सीड का और true not true to type seed वो अलग आएगा, मैं उसको वहां पे बताऊंगा, यहाँ पे बताऊंगा फिर कंफ्यूजन है ना। ट्रू टू टाइप मतलब समझना same to same, same to same grafting करने से होती है, या जो भी वेजिटेटिव। ट्रू टू टाइप कभी भी क्या नहीं होगा, अपने आप को समझो कि आप ट्रू टू टाइप नहीं हो, अपने पेरेंट्स के नहीं हो, है ना, ट्रू टू टाइप। और थोड़ा सा कैरेक्टर हो सकता है हाइट आपके पापा पे गया हो और आपका नाक या गाल आपकी मम्मी पे गया हो, तो ये क्या है, not true to type, mix up हो गया है ना। तो दोनों मिलके अब एक नया आप वो बन गया है ना, अ, क्या बोलते हैं, आगे जनरेशन बन गए। तो ये होता है सिंपल सा, ठीक है। और किसी को डाउट कुछ?
Hello sir. Hello sir.
हाँ क्या बोले?
हाँ सर, वो जो आम की जो वेराइटी जो बताएं सर, जो सबसे ज्यादा मतलब बीच में लगाया गया था, तो वो वेराइटी कौन सी है सर?
हाँ बोलो। हाँ आ, बीच में क्या बताया था?
सर जो बीच में सर जो बहुत ज्यादा लगाए थे ना सर, जो भी वैरायटी का नाम बताए।
सबसे महंगा वेराइटी ऐसे बोला।
आ, कहाँ आपने छत्तीसगढ़? अच्छा, आ, वो क्या था अभी तो बताया।
सर जो सबसे ज्यादा महंगा।
हाँ हाँ हाँ, क्या था भूल रहा हूँ, एम्स क्या नाम, कोई एक बताया ना लड़का क्या नाम है, हम्म, अरे यार उसका फोटो है मेरे पास, आम उत्सव में गया था अभी वीडियो में।
मियाजाकी सर, मियाजाकी।
मियाजाकी, वेरी गुड, है ना, मियाजाकी, मियाजाकी है।
मियाजाकी।
हाँ मियाजाकी याद रखना है ना, वही है जो अभी।
Miyazaki sir.
हाँ अभी आप लोग फ्री रहोगे तो 12 से 15 तक फिर आम आम उत्सव लगने वाला है इस बार, और नेशनल लेवल पे हो रहा है। पिछले बार कहाँ हुआ था आम, अ, केसरी में हुआ था ना, पंजाब केसरी में, तो वहां पे कम जगह थी। अब इस बार इंदिरा गांधी होस्ट कर रही है ना, तो आना कभी हमारे कैंपस में लगेगा, 3 दिन वही ड्यूटी रहेगी, 12 से 15। तो आप लोग वहाँ अगर घूमने शौकीन हो तो देख सकते हो आके, वहाँ वो आम दिखेगी आप लोग को। हो सकता है तो मैं फोटो खींच के आप लोग को डलवा दूंगा ग्रुप में कि कैसा होता है ना, तो आप लोग को पूरे आम की डाइवर्सिटी वहां दिख जाएगी, छत्तीसगढ़ की वैरायटी दिख जाएगी और सारी चीजें वहां आम की आएगी, पूरे नेशनल लेवल की हो रही है ना। तो आ सकते हैं आप लोग, 12 से है, ठीक है। और किसी को कुछ डाउट?
Thank you sir.
हाँ ठीक है, तो अ, कल की क्लास नेक्स्ट रहेगी आपका। कल सॉरी यार, कल संडे है तो मैं भी कल ना वो आप लोग थोड़ा वे वो करना, इवनिंग में कुछ अ, सर वो करेंगे आपका, जो क्या बोलना चाहिए, अ, जो प्राइस है इनका ना, जो भी आप लोग को जो RHEO बैच का है वो आपको इवनिंग में वो करेंगे, शेड्यूल क्या है, कितना है, क्या प्राइस है, क्या ऑफर्स है, वो सारी चीजें तो आप लोग को इवनिंग में वो ग्रुप में प्रोवाइड करी जाएगी। तो कल शायद क्लास नहीं होगी, है ना, कल नहीं हो पाएगी क्लास, संडे है तो। तो बाकी आप लोग शाम तक ग्रुप में देखते रहिए, है ना, ऑफर्स वगैरह जो रहेंगे आप लोग एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। और किसी को कुछ इनमें से डाउट देखो पूछना है पूछ लो, यहाँ पे शर्म मत करना है ना, मैं पहली बार बता दिया हूँ कि यहाँ पे गलती करने की गुंजाइश पूरा है, पूरा करो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो और किसी को डाउट? पुष्कर क्लियर है सब?
जी सर।
और राकेश आपको?
सर जो अ, वो है ना सर कटिंग एक बार उसको सर बता देते सर शॉर्टकट में।
हाँ हाँ हाँ, कटिंग में क्या जानना चाहते हो, शुरू से बताऊं कि?
सर वो कटिंग का सर शुरू से बता देते सर उस टाइम थोड़ा सा नेटवर्क इशू था सर तो आवाज़ क्लियर नहीं आ रहा था।
हम्म ठीक ठीक, कोई बात नहीं है ना, मैं बता देता हूँ, सब लोग जो बढ़ रहे हो बने रहो, क्योंकि ये रिवाइज है, एक की वजह से आप सबका भला हो गया है ना। तो मैं बताता हूँ आपको, है ना, कटिंग का वो बेसिक फंड है, जो तीन पार्ट होते हैं। अब जो ब, जो हो बच्चे उनको उनसे भी पूछ लेंगे, है ना, तो दिख जाएगा। कटिंग कहाँ गया, ये यहाँ पे समझाता हूँ, है ना, यहाँ पे दिख रहा है क्या आपको कटिंग? आपको जैसे कटिंग बोल दिया ना, तो ये तीन पार्ट आपको दिखेगा। स्टेम से क्या ले आया अपन, कटिंग ले आया, ठीक है। अरे यार, हम्म, ये कटिंग दिख रहा है, तीन पार्ट दिख रहे हैं हमको, है ना, ये तीनों पार्ट ही हमारे क्या है, हमारे काम के हैं। ये देखो ये तीनों दिख रहे हैं। तो हम अगर आपको बोले कि एक कटिंग ले आओ, सीधा कटिंग ले आना, उस कटिंग में आप बोले कि भाई हमारा ग्रेप्स हार्डवुड कटिंग से होता है, तो जो नीचे का रहता है ना, नीचे का ये पार्ट देखो यहाँ से यहाँ तक, ये हमारा हार्डवुड रहता है, जो ब्राउनिश ब्लैक। आप इमेजिन बस करो, एक आपके पास स्टेम है, मैं उसको बताता हूँ, ठीक है, इतना लंबा है, जो यहाँ ब्रांच से लगा था, यहाँ से यहाँ तक की पार्ट जो है हमारा हार्डवुड होता है, ठीक, हार्डवुड हो गया। अब इसको तुम जान सकते हो एक साल पुराना होगा, ब्राउनिश होगा, उसके ऊपर जस्ट जाएंगे इससे थोड़ा पतला होगा और चार से नौ मंथ का होगा, और वो हल्का ग्रीनिश रेड होगा, ग्रीनिश रेड होगा, है ना। तो वो हमारा क्या होता है, सेमी हार्डवुड होता है। उसके ऊपर जो हल्का ग्रीनिश ग्रीनिश रहेगा वो सॉफ्टवुड कटिंग रहेगा, ये तीन से चार मंथ रहेगा। उसके ऊपर रहेगा वो हर्बेसियस जो गुच्छा सा रहता है वो, और उसके ऊपर जो रहता है टर्मिनल रहता है। इतने सारे कटिंग होती है। तो एक कटिंग ये हो गया, एक कटिंग ये, एक कटिंग ये हो गया। तो ये तीनों चीजें क्या होती है, कटिंग होती है। अब इन कटिंग की डिस्क्रिप्शन, ये स्लाइड आ गया है आपको, ये देख सकते हो ना, ये हर्बेसियस का क्या है आपका, ये इतना सारी चीजें जो बताया वही है, ठीक। और ये सेमी है, और उसको कैसे लगाते हैं ये आपका प्रोसेस है, ठीक है, ऐसे ऐसे करके लगाते हैं। तो ये सारी चीजें आपको इसमें है, ठीक है।
ठीक है सर।
हाँ, उसको एक बार स्लाइड को देख, स्लाइड तो अभी अ, खैर यूट्यूब में तो अभी डल रही है, आप लोग चाहो तो देख सकते हो, है ना। और किसी को कुछ अ, क्या है, इंद्रेश साहू, आपको कुछ दिक्कत, कुछ समझ आया, डाउट हो तो? ठीक है, चलो अब सबको समझ आ गया लग रहा है। प्रियंका आपको समझ आया? ठीक है, चलो, है ना, चलो फिर आज का क्लास ओवर करते हैं। ठीक है, चलो thank you.
Thank you sir.
हाँ चलो,
Thank you sir.
थैंक यू। हाँ हाँ ठीक है, कल फिर मिलते हैं ना, कल परसों मतलब छुट्टी रहेगा।